मान लीजिए आपके पास एक ऑब्जेक्ट है जो पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जा रहा है। पॉइंट ए से पॉइंट बी तक का डिस्टेंस जो है वो है 10 मीटर्स और ये कवर कर रहा है ये ऑब्जेक्ट ये डिस्टेंस इन जस्ट 2 सेकंड्स। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि इस मामले में स्पीड कितनी होगी तो आप क्या बताओगे? ऑफ कोर्स ये बात है, क्लास नाइन्थ में आपने बहुत क्लियरली पढ़ा हुआ है स्पीड क्या होती है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। जितना डिस्टेंस आपके ऑब्जेक्ट ने ट्रैवल किया है उसको डिवाइड कर दो जितना टाइम लगा है उसको ट्रैवल करने के लिए, तो आपको स्पीड मिल जाती है, है ना। तो 10 मीटर यहाँ पे ट्रैवल किया हुआ है 2 सेकंड के अंदर, तो बन जाता है आपका स्पीड 5 मीटर्स पर सेकंड। हम ये जानते हैं कि भाई स्पीड आपका फॉर्मूला देता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। स्पीड ये बताता है कि भाई आपका ऑब्जेक्ट कितने तेज चल रहा है। स्पीड एक स्केलार क्वांटिटी है क्योंकि डिस्टेंस इटसेल्फ एक स्केलार क्वांटिटी है। बाय द वे अगर आपने हमारा डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट सेशन नहीं देखा हुआ है तो आपको चेकआउट कर लेना चाहिए, पूरा प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। और अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। तो ये हो गई आपकी बात स्पीड की। एक और अगर मैं ऐड करना चाहूं, क्योंकि स्पीड आपका एक स्केलार क्वांटिटी है, डायरेक्शन पे डिपेंडेंट नहीं है, so it is direction you know independent. और दूसरी बात, स्पीड जो है जीरो और पॉजिटिव हो सकता है, कभी नेगेटिव नहीं हो सकता, क्योंकि डिस्टेंस और टाइम कभी नेगेटिव नहीं हो सकते हैं। अब यहीं पे अगर मैं आपसे पूछूं कि एक ऑब्जेक्ट है जो पॉइंट ए से पॉइंट बी जा रहा है और उसके बाद पॉइंट सी वापस आ रहा है, यानी कि पॉइंट ए से पॉइंट बी जाने के लिए डिस्टेंस है 10 मीटर और बी से सी आने के लिए है डिस्टेंस 2 मीटर, ठीक है। तो मान लीजिए ए टू सी जाने के लिए अगर आपका टाइम लग जाता है 10 सेकेंड, तो आप बताइए कि फिर इस मामले में आपका velocity कितना होगा। हम सब जानते हैं फ्रॉम क्लास नाइन्थ अगेन कि velocity क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम होती है। और डिस्प्लेसमेंट यहां पर कितना है भाई, ए से बी में गए 10 मीटर में और फिर वहां से बी से सी में आए 2 मीटर, तो shortest distance between A and C is 10 minus 2, 8 metres आपका शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बन जाता है between the initial and the final position. तो 8 मीटर्स आपका डिस्प्लेसमेंट हुआ और टाइम कितना लगा यहाँ पे टोटल 10 सेकेंड, तो आपकी velocity कितनी हुई 0.8 मीटर्स पर सेकेंड। तो velocity is that, simple as that. Velocity basically speed with direction होती है, जो हमने क्लास 10 में पढ़ी हुई है। तो velocity होगी आपकी डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, इसकी भी एसआई यूनिट होती है मीटर्स पर सेकंड। ये एक वेक्टर क्वांटिटी है क्योंकि डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है और इसी वजह से ये एक डायरेक्शन डिपेंडेंट क्वांटिटी है और ये नेगेटिव, जीरो और पॉजिटिव तीनों हो सकती है। These are the differences between speed and velocity. But अगर आपने थंबनेल में देखा हो तो हमारे इस सेशन का नाम जो है Average Speed एंड Velocity है। Average Speed और Velocity की बात आती क्यों है और क्यों की जानी जब हमारे पास स्पीड और velocity ऑलरेडी है? तो मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूं और हर एक चीज भाई हम इन डेप्थ समझेंगे और बेसिक से समझेंगे, क्योंकि अगर आपने मान लीजिए क्लास नाइन्थ ठीक से ना भी पढ़ा हो तब भी आप इन क्लास 11 के सारे कॉन्सेप्ट्स को आराम से समझ सको। तो आज हम बेसिक से लेके एडवांस तक जाएंगे, सिर्फ NEET के एडवांस नहीं, जेईई एडवांस तक जाएंगे आज हम। तो इस वीडियो को जरूर एंड तक देखिएगा। तो एक सिंपल सी बात अगर मैं आपसे पूछूं, मान लीजिए आपका एक ऑब्जेक्ट है जो पॉइंट ए से पॉइंट बी एक कांस्टेंट स्पीड से जा रहा है, मान लीजिए स्पीड आपका है 20 मीटर्स पर सेकेंड। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि इस पूरे मोशन की, इस पूरे यूनिफॉर्म मोशन की आपकी स्पीड कितनी होगी, तो आप कितनी बताओगे? सर जो आपने बोला वही सर 20 मीटर पर सेकेंड। चलो अगर मान लेते हैं कि एक ऑब्जेक्ट है जो पॉइंट ए से बी जा रहा है 20 मीटर पर सेकेंड पे और बी से सी जा रहा है 10 मीटर पर सेकेंड पे, अगर मैं अभी आपसे पूछूं कि इस मोशन में जहां पर ऑब्जेक्ट ए से सी जा रहा है, यहां पर कितनी है Average Speed, तो आप क्या बताओगे? क्या 20 बताओगे या 10 बताओगे? क्योंकि यहां पे तो दो स्पीड से जा रहा है आपका ऑब्जेक्ट, 20 भी 10 भी। कंफ्यूज हो गया ना? तो आप करोगे सर 20 प्लस 10, एवरेज निकाल दे सर 20 प्लस 10 डिवाइड बाई 2, 30 बाई 2, नहीं होता है। 15 मीटर पर सेकंड यहां पर Average Speed नहीं आएगी आपकी। ये मैथमेटिकल एवरेज होता है। और ऐसे सिचुएशंस में जहां पर आपको एक Average Speed बतानी है, क्योंकि स्पीड कांस्टेंट नहीं है आपके मोशंस में, इस टाइप ऑफ मोशन को पहली बात हम कहते हैं नॉन यूनिफॉर्म मोशन, जहां पर आपका स्पीड कांस्टेंट ना हो। और जहां पर भी नॉन यूनिफॉर्म मोशन होता है, जैसे 99.99% cases in this entire universe, उस केसेस में आपको Average Speed ही बतानी पड़ती है। इसी वजह से हम Average Speed या तो for the same reason average velocity सीखने वाले हैं, ठीक है। तो चलो भाई 20 प्लस 10, तो आप कैसे निकालोगे Average Speed और Average Velocity? तो वैसे ही Average Speed और Average Velocity के सबसे बेसिक सवाल से लेकर मैक्स टू मैक्स डिफिकल्ट वाले सवाल जो आपके NEET में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, पिछले 20 साल में जितने भी सवाल आए हैं मैं करवाने वाला हूं। साथ ही साथ थोड़ा सा और uh, क्या कहते हैं मजे के लिए ना जेईई मेंस और एडवांस के सवाल भी आज कोशिश करते हैं सॉल्व करने के लिए। और अगर आप ये सोच रहे हो कि सर हमारे एनसीईआरटी में तो Average Speed Velocity है नहीं, trust me guys, average velocity है नहीं, लेकिन सवाल जरूर आते हैं। इंस्टेंटेनियस Velocity का जो कॉन्सेप्ट आपके सिलेबस में है क्लास 11 के, वो हम नेक्स्ट सेशन में करेंगे। एंड बाय द वे, अगर आप सिलेबस चेक करोगे, जो अब तक लेटेस्ट आए नहीं, लेकिन पिछला सिलेबस चेक करोगे जो फाइनल सबसे लेटेस्ट है, उसमें Average Velocity दोनों है। तो मिलते हैं भाई स्क्रीन पर। चलिए आ जाइए फिर समझते हैं कि Average Speed का फॉर्मूला क्या होता है। तो अगर मैं सिंपल भाषा में Average Speed का फॉर्मूला लिखूंगा तो क्या आएगा, या ये भी जो है आपने आपके नाइन्थ ग्रेड में आराम से सीखा हुआ है, ठीक है। तो Average Speed का फॉर्मूला हो जाता है total distance upon total time, ठीक है। जितनी भी डिस्टेंस आपने कवर की है उसको आप जितने भी वक्त आपको उस डिस्टेंस कवर करने के लिए लगा हुआ है उसे डिवाइड कर दीजिए, तो आपका फॉर्मूला बन जाता है Average Speed का total distance upon total time, ठीक है। तो यहां पर इसका यूनिट क्या होगा, इसका ऐसा यूनिट भी आपका आराम से आएगा, क्या आएगा भाई साहब, मीटर पर सेकंड ही आएगा, क्योंकि डिस्टेंस मीटर में होगी, टाइम सेकंड में होगी, मीटर पर सेकंड हो गया। बाकी सारे जो प्रॉपर्टीज है वो सेम रहेगी स्पीड की और Average Speed की। ये हमेशा जीरो और पॉजिटिव होगा, ये एक स्केलर क्वांटिटी है, ये डायरेक्शन इंडिपेंडेंट है, ये पाथ डिपेंडेंट है, ये सारे के सारी चीजें Average Speed की सेम रहेगी as distance and also speed, जो भी हमने अभी पहले की वीडियो में सीखा, ठीक है। तो ये हो जाती है आपकी Average Speed की फॉर्मूला। तो अगर मैं आपको एक सिंपल एग्जांपल से समझाऊंगा ऐसे, तो आप मुझे करके दिखाना, ठीक है, मुझे चैट में करके दिखाओ। मान लीजिए कि पॉइंट ए से आप अपना जर्नी का शुरुआत कर रहे हो, पहले पॉइंट बी में जा रहे हो, फिर पॉइंट सी में जा रहे हो। पॉइंट ए से बी 20 मीटर का डिस्टेंस है और इसको आपने 10 सेकंड में कवर किया, और पॉइंट बी से सी 30 मीटर का डिस्टेंस है और इसको भी आपने 10 सेकंड में कवर किया। तो अगर मैं आपसे पूछूं यहाँ पर Average Speed निकालने के लिए, तो आप कैसे निकालोगे? सिंपल तरीके से ये फॉर्मूला अप्लाई करोगे आप, है ना। तो आपने बोला सर Average Speed का फॉर्मूला है total distance upon total time. अब देखो यार टीडी अपॉन टीटी आप याद रख सकते हो, है ना, total distance upon total time, TD upon TT याद रखिए, या तो जैसे मैं नाइन्थ में सिखाता हूँ वैसे आप याद रखिए। कैसे सिखाया था अगर आपको याद हो, तो मैं इसको याद रखता हूँ टिड्डू अपॉन टिट्टू से, क्यों टिट्टू बहुत क्यूट लगता है ना, तो भाई NEET पढ़ाई करते वक्त भी थोड़ी बहुत क्यूटनेस अच्छी लगती है, बचपना अच्छा लगता है। तो टिड्डू अपॉन टिट्टू के तरीके से आप याद कर सकते हो, तो टिड्डू टिट्टू ओपी हो जाए। जब हम निब्बा निब्बी कर सकते हैं, टिड्डू टिट्टू भी कर सकते हैं ना, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर टोटल डिस्टेंस कितनी है बेटा, 20 प्लस 30 मीटर, तो 50 मीटर आपकी टोटल डिस्टेंस होगी। और टोटल टाइम कितना है, 10 प्लस 10 सेकंड, 20 सेकंड आपका टोटल टाइम हो गया, बहुत ही ईजी। तो अब यहाँ 0 0 काटो तो कितनी वैल्यू होगी, 2.5 मीटर पर सेकंड। देखा कितना ईजी, बहुत आसान है, है ना, बात खत्म हो गई। अब ऐसे ही अगर हम बात करेंगे Average Velocity क्या होती है, तो गेस करो क्या फॉर्मूला होगा उसका। आप तो आराम से गेस कर लोगे, इसमें कोई चिंता की जरूरत ही नहीं है भाई। Average Velocity का फॉर्मूला क्या होगा, गेस करना शुरू करो मेरे शेरों और शेरनियों, क्या होगा। तो Average Velocity की फॉर्मूला आ जाएगी आपकी टोटल डिस्टेंस के बदले डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा, क्योंकि स्पीड जब डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है तब जाकर average speed total distance upon total time होती है। वैसे velocity जब डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम होता है तो आपका average velocity total displacement upon total time होगी, है ना, <coughs> है कि नहीं। बहुत बहुत सिंपल, बहुत बेसिक सा कॉन्सेप्ट हो गया ये तो, ठीक है। और इसके ऐसा यूनिट क्या होगी, इसकी भी तो मीटर पर सेकेंड ही होगी। और बाकी जो भी प्रॉपर्टीज आपके velocity की है और डिस्प्लेसमेंट की है वो एकदम सिमिलर होगी यहाँ पे। जैसे ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, ये नेगेटिव जीरो और पॉजिटिव होती है। आ, यहाँ पर ये डायरेक्शन, डायरेक्शन डिपेंडेंट होता है क्योंकि ये वेक्टर क्वांटिटी है, पाथ इंडिपेंडेंट होता है। जो जो हमने इसके पहले सेशन में सीखा था एग्जैक्टली सेम चीज यहाँ पर होगी। तो इसका भी एग्जांपल मैं आपको दे देता हूँ। फॉर एग्जांपल अगर मान लो इसको कैसे निकालोगे, मान लीजिए आपने पॉइंट ए से शुरुआत करी, ठीक है, सेम सवाल है, ठीक है, 20 मीटर आपने यहाँ पे लिया 10 सेकंड के अंदर, फिर पॉइंट बी से वो सी पे गए, 30 मीटर कवर किया किसके भाई 10 सेकंड के अंदर, और यहाँ से मान लो घुमाकर वापस यहाँ पर आ गए पॉइंट बी पे, तो कितना हो गया ये 30 मीटर, वो भी मान लीजिए 10 सेकंड के अंदर। तो यहाँ पर निकालते हैं average velocity between point A and D. ये आपकी Average Velocity निकालनी है आपको, सिंपल सी बात है, बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड, बहुत सिंपल सा सवाल यहाँ पर। तो इसको कैसे करेंगे भाई, आपकी Average Velocity की फॉर्मूला आती है total displacement upon total time, यानी कि T S upon T T. तो यहाँ पर भी थोड़ी सी क्यूटनेस डाल दे, क्या कहते हो। तो T S upon T T को हम कर देंगे टिस्सू अपॉन टिट्टू। टिट्टू बहुत जरूरी है बच्चों, टिट्टू बहुत जरूरी है, टिस्सू टिड्डू बदल सकता है, ठीक है। तो टोटल डिस्प्लेसमेंट क्या है यहाँ पर, टोटल डिस्प्लेसमेंट आप बोलोगे सर पॉइंट ए और डी के बीच में जो जो डिस्प्लेसमेंट है, जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है वो कितना है, यहाँ से यहाँ तक भाई 20 मीटर, क्योंकि आपका एक घूम के वापस यहाँ पर आ गया। तो यहाँ पर टोटल डिस्प्लेसमेंट है ए से और डी के बीच में 20 मीटर का डिस्टेंस है बस, तो 20 मीटर हो गया। टोटल टाइम कितनी है, टोटल टाइम आपका 10 second plus 10 second plus 10 second, 30 second आपका हो जाता है टोटल टाइम। तो 0 0 कट गया, 2/3 आपका जवाब हो जाता है, that is 0.67 metre per second. समझ गए आप। तो यहाँ पर डिस्टेंस निकालना है, टाइम निकालना है, यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट निकालना है, टाइम निकालना है, exactly like your normal scenario, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम सबसे बेसिक सवालों से लेकर सबसे डिफिकल्ट सवाल तक करेंगे। हम एनसीईआरटी के सवाल से, एनसीईआरटी में आपके Average Speed और Velocity सिर्फ दो ही सवाल है, उनको सॉल्व करेंगे। आपके NEET के सबसे इंपॉर्टेंट PYQ, मतलब सारे PYQ सवाल सॉल्व कर लेंगे आपके Average Speed Velocity से जो भी आते हैं, और साथ ही साथ थोड़े से और मजे के लिए जेईई एडवांस के सवाल भी सॉल्व करने की कोशिश करेंगे यहाँ पर, ठीक है। और, अ, इन दोनों फॉर्मूलाज के अलावा कभी-कभी आपको एक और दो शॉर्टकट फॉर्मूलाज इस्तेमाल करने पड़ सकते हैं। वो कौन से शॉर्टकट कब इस्तेमाल करने हैं वो मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं और सीधा मुद्दे पर आते हैं। एक सवाल को सॉल्व करते हैं जो आपके प्यारे से एनसीईआरटी का है, और ये एनसीईआरटी का बहुत ही लल्लू सवाल है, बहुत ही लल्लू सवाल। और ये भी अगर आपने क्लास 9 में ध्यान दिया हो तो आप कर लोगे आराम से, बट I am assuming कि 10th बीच में आ गया था तो शायद आपको शायद ये इतना याद नहीं रहेगा, तो फिर आप मेरे, मैं जो पढ़ा रहा हूँ उसको ध्यान से देखो यहाँ पे, ठीक है। क्या बोला जा रहा है, explain clearly with examples the distinction between, ठीक है, डिस्टिंक्शन बतानी है हमें बिटवीन, डिस्टिंक्शन मतलब होता है डिफरेंस बिटवीन। क्या डिफरेंस बताना है हमें, magnitude of displacement over an interval interval time and the total length of the path covered by a particle of the same interval. दोनों में डिफरेंस क्या है भाई? मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, the shortest distance between the initial and the final position, और आपका, uh, the total length path covered by particle क्या होती है, डिस्टेंस होती है। इन दोनों में यही डिफरेंस है। Total path covered is distance, uh, the distance between, shortest distance between the initial and the final position is your, uh, di-, uh, uh, displacement. ये सबसे इजी है, पॉइंट है तो भाई ऐसे ही हो गया। और उसी बेसिस में पॉइंट बी भी करने के लिए बोल रहा है आपको। पॉइंट बी क्या बोल रहा है, देखो यहाँ पे ध्यान से, magnitude of average velocity over an interval, interval of time and the average speed over the same interval. मतलब आपको Average Velocity और Average Speed के बीच में क्या डिफरेंस होगा भाई? Average Speed आपकी होती है total distance covered by total time, और Average Velocity होती है total displacement upon total time. Difference तो यही हुआ। अच्छा, अब आगे क्या पूछ रहा है, बी पार्ट पूछ रहा है, बी का बी पार्ट पूछ रहा है, uh, that the second quantity, नहीं, show in both A and B that the second quantity is either greater than or equal to the first. ये भी हमने सीखा हुआ है, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के हमने पिछली बार सीख लिया था कि आपका जो, अ, डिस-, डिस्प्लेसमेंट होता है वो हमेशा या तो डिस्टेंस के इक्वल होता है या हमेशा लेस होता है। डिस्प्लेसमेंट कभी भी डिस्टेंस से ज्यादा नहीं हो सकता, ये हमने हमारे पहले सेशन में सीखा था। तो इसी बेसिस में अगर हम Average Speed और Average Velocity के बारे में सोचेंगे तो हमने क्या सीखा है, Average Speed होती है डिस्टेंस अपॉन टाइम और Average Velocity होती है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। जब आपका डिस्प्लेसमेंट कभी भी, जब आपका डिस्प्लेसमेंट कभी भी, अ, डिस्टेंस से ज्यादा नहीं हो सकता, उसी तरीके से आपका Average Velocity भी कभी भी स्पीड से ज्यादा नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि भाई Average Velocity में डिस्प्लेसमेंट है, है ना। आपका डिस्प्लेसमेंट जो है is always lesser than और इक्वल टू डिस्टेंस, और Average Velocity क्या होती है, displacement upon time, total displacement upon time. और, और Average Speed क्या होती है, टोटल डिस्टेंस अपॉन टाइम। यही होती है ना Average Speed, ये होती है total displacement upon time velocity. तो जब डिस्प्लेसमेंट कभी भी डिस्टेंस से ज्यादा नहीं हो सकता तो Average Velocity कैसे आपके Average Speed से ज्यादा होगा? जब टाइम इक्वल मान लो यहां पर, तो डिस्प्लेसमेंट तो हमेशा डिस्टेंस से छोटा ही आएगा ना।
तो इसी वजह से हम ये कह सकते हैं that average velocity is also less than equal to average speed. अगर मैं इसको यहाँ लेफ्ट हैंड साइड पे ला दूं, जैसे अगर मैं इसको लेफ्ट हैंड डिस्टेंस को लेफ्ट हैंड साइड पे लाऊं तो क्या बन जाएगा, displacement upon distance is less than equal to 1। वैसे average speed upon average velocity, average velocity upon average speed is less than equal to 1, ये बन जाता है आपका रेशियो, है ना। यही रेशियो के बारे में पूछा गया है। Show in both A and B that the second quantity is either greater than और equal to the first. Second quantity इस मामले में क्या है, सेकंड क्वांटिटी Average Speed है, इस मामले में सेकंड क्वांटिटी डिस्टेंस है। तो डिस्टेंस तो हमेशा डिस्प्लेसमेंट से ज्यादा या इक्वल होगा, Average Speed हमेशा Average Velocity से ज्यादा या इक्वल होगा, है ना। हमने बस यहाँ पर लेसर देन करके निकाला हुआ है velocity के टर्म्स में, वहां पर स्पीड के टर्म्स में पूछा है, तो एग्जैक्टली सेम चीज है। बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट, इसको हमेशा याद रखना है। अगर ये छोटा सा कॉन्सेप्ट आप याद रखोगे तो ये आपका हेल्प करेगा एलिमिनेशन मेथड में, जब एमसीक्यूज में मल्टीपल ऑप्शंस होंगे और वहां पर अगर आपको ये कॉन्सेप्ट याद है कि भाई स्पीड इसमें ज्यादा होगा, velocity, मतलब अगर आपको Average Velocity Average Speed की वैल्यूज दी जाए और अगर आपको उन ऑप्शंस में दिखे कि भाई Average Velocity की वैल्यू स्पीड से ज्यादा दिखाई दे रही है, तो फिर आपको वो सीधा एलिमिनेट कर सकते हो ना वहां पर ऑप्शन से। बात समझ में आ गई ना। जैसे आपके पास ए बी सी डी चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, Average Velocity और Average Speed के चार चार ऑप्शंस दिए गए हैं आपके सवाल के बाद। Velocity यहाँ पर 40 है, ये स्पीड 60 है और ये 20 है और ये 10 है, ये 30 है, ये 40 है और ये 50 है और ये आ, क्या कहते हैं दो बीस है। तो यहाँ से अगर आप निकालना चाहो तो आराम से निकाल सकते हो कि भाई Average Speed Average Velocity से हमेशा ज्यादा होता है, तो ये ऑप्शन चूज कर लेंगे, ये ऑप्शन कैंसिल कर देंगे क्योंकि Average Velocity स्पीड से ज्यादा दिखाई जा रही है, यहाँ पर स्पीड ज्यादा तो ये ऑप्शन ठीक है, ये ऑप्शन को भी कैंसिल कर देंगे क्योंकि Average Velocity स्पीड से बढ़ के नहीं हो सकती। तो हमेशा ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट आपका वक्त बचाने का बहुत अच्छा काम करते हैं, ठीक है। तो इसी वजह से ये एनसीईआरटी का एक सवाल था 2.9 आपका जो लेटेस्ट टेक्स्ट बुक में, ये लेटेस्ट टेक्स्ट बुक है गाइस, दो हज़ार तेरह, दो हज़ार तेईस, चौबीस का जो रैशनलाइज किताब आपके ऑनलाइन अवेलेबल है उसमें से ये, तो ये हमने निकाल दिया, ठीक है। समझ में आ गई बात। चलो अब आगे बढ़ते हैं और एक बेसिक सा सवाल करते हैं, ठीक है। और अगर आप देखोगे ये सवाल अगर आपको ढूंढना है तो ढूंढने की जरूरत नहीं, मैं बता देता हूँ, ये डीसी पांडे जी की किताब से उठाया मैंने यहाँ पे, ठीक है। तो बहुत सारी किताब है और यही सवाल बहुत सारे सवालों में देखा हुआ है। अगर आप चाहो तो ब्रशअप करने के लिए अपने क्लास नाइन्थ के टेक्स्ट बुक से भी सवाल उठा के सॉल्व करने की कोशिश करेगा, स्पीड और velocity के, Average Speed और Average Velocity के। इनफैक्ट मैंने कुछ सवाल डीसी पांडे में जो देखे थे वो मैं यहाँ पे करवा रहा हूँ, वो क्लास नाइन के उठाए हुए हैं, ऐसे मैंने देखे थे डीसी पांडे जी की किताब में, तो मैंने वो भी मैंने यहाँ पे उठाया हुआ है, तो आपको शायद देखने की जरूरत नहीं। तो आप ये बात समझ लो कि हमारा जो सेशन चलता है ना, ये ऑल इन ऑल सेशन है। अगर आप ये सेशन स्ट्रिक्टली फॉलो कर रहे हो ना, तो आपको NEET PYQs प्रैक्टिस करने की जरूरत है अलग से, ना आपको एनसीईआरटी अलग से सॉल्व करने की जरूरत है, ना आपको कोई भी रिफ्रेशिंग की किताब, कोई भी गाइड वाली किताब करने की जरूरत है, क्योंकि मैं सारे, मैं खुद आपके लिए पढ़ाई कर रहा हूं, मैं आपके लिए सारी किताबों को देख रहा हूं, मैं रिसर्च पूरा कर रहा हूं, तो आपका काम उतना ही कम हो रहा है, आपको बस मेरे लिए वो सीट लेकर आना है NEET का, और कुछ नहीं, ठीक है बेटा। चलो अब आगे बढ़ते हैं।
जोसेफ जॉग्स, यहाँ अगर आपको यहाँ पर थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है पढ़ने में तो मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ, ठीक है। ये जो जोसेफ जॉग्स वाला ना, अ, सवाल है ये भी मेरे को याद है, ये हमने, मैंने क्लास 9 के बच्चों के लिए प्रैक्टिस के लिए करवाया हुआ है। क्लास 9 के बच्चों के लिए मैंने क्लास 11 के सवाल करवाए थे प्रैक्टिस के लिए, Average Speed Average Velocity का, क्योंकि वहां पर सेम कॉन्सेप्ट है ना, ठीक है। क्या सवाल है ये देखो, Joseph jogs from one end A to the other end B, है ना, एंड ए से एंड बी तक जाते हैं, ठीक है, okay. Of a straight 300 metre road, तो 300 मीटर का रोड है ये, ठीक है, 300 मीटर का रोड है। और ऐसे भी समझना गाइस, जैसे मैंने बताया था बेसिक सवाल से आईएएस तक जाएंगे तो बेसिक दो सवाल मैंने आपको एग्जांपल दे दिए थे, एनसीईआरटी का वो बेसिक सवाल था। अभी हम मान लीजिए लेवल 2 जा रहे हैं, क्या जा रहे हैं, लेवल 2 पे जा रहे हैं, ठीक है, 300 metre in 2 minutes and 50 seconds. तो भाई दिमाग लगाने का और 2 मिनट 50 सेकंड को यहीं के यहीं सेकंड्स में कन्वर्ट कर देने का, ठीक है। तो 2 मिनट होते हैं 120, 50 सेकंड होते हैं 50, तो 120 प्लस 50 हो जाते हैं 170 सेकंड। तो यहाँ पे आप लिखो 170 सेकंड्स, यहाँ पे लिख दो। डायग्राम में जितनी क्लैरिटी होगी उतना ही। और बेटा हर हमेशा डायग्राम बनाना, 11th में आने के बाद हर एक सवाल के लिए डायग्राम बनाना, क्योंकि जितना आप अच्छा डायग्राम बनाओगे उतनी क्लैरिटी, जब पिक्चर के फॉर्मेट में अपने क्वेश्चन को देखो तो उतनी क्लैरिटी मिलेगी आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए। तो प्लीज अभिषेक सर का टोटका अपनाइए और प्लीज मेक श्योर करिए हर एक सवाल के लिए फिजिक्स के आप डायग्राम बना रहे हो, बहुत क्लैरिटी मिलेगी, मुझे बहुत मिलती है, बड़े बड़े टीचर्स को मिलती है। आप देखोगे हर एक टीचर डायग्राम बना के शुरू करता है, वरना ये तो भाई डायरेक्टली मैं लिख दूं ना जवाब, नहीं, डायग्राम बनाओ, आदत डालो, बहुत मजा आएगा करने में, ठीक है। अब and then turns around and jogs 100 metre back, और फिर घूम के 100 मीटर वापस आ जाते हैं, 100 मीटर वापस आ जाते हैं पॉइंट सी पे, और इसके लिए उनको लगता है 1 मिनट का वक्त, अनदर 1 मिनट, तो 1 मिनट कन्वर्ट करेंगे 60 सेकंड्स हो जाएगा, ठीक है, बराबर है, ओके। अब what are Joseph's average speed and velocity in jogging one from A to B and then from A to C? तो A to B के लिए और A to C के लिए आपको दोनों केसेस के लिए क्या निकालना है, बहुत ही प्यार से आपको निकाल देना है आपका Average Speed और Average Velocity, सही है। तो, uh, फ्रॉम A to B कर लेते हैं पहले, है ना। फ्रॉम A to B अगर आप देखोगे तो Average Speed का फॉर्मूला क्या होगा, टिड्डू अपॉन टिट्टू, है ना। टोटल डिस्टेंस कितनी है, A to B 300 मीटर की है, और टाइम कितना लगा था, 170 सेकंड, है ना। तो टोटल टाइम हो गया 300 मीटर डिवाइडेड बाई 170 सेकंड, 0 0 कट गया, आ, 17 एक बार ही जाएगा तो 1 पॉइंट बच जाता है 13, 130, तो 17 होगा मेरे ख्याल से। 130 के लिए अगर आप पकड़ोगे तो 17 थ्री ज़ा 51 हो जाएगा, 17 फोर ज़ा 68, 17 फाइव ज़ा आपका हो गया 85, अ, 17 सिक्स ज़ा आपका हो जाएगा बहुत ही प्यार से, बाप रे, 17 सिक्स ज़ा आपका हो जाएगा 102, 102 फिर 119, 7 ना, हाँ, तो 119 पड़ जाएगा आपके, 1.7 पे आप रोक सकते हो मीटर पर सेकंड, सही।
ठीक है, बढ़िया। आप भी मेरे जैसा वक्त ले सकते हो मल्टीप्लीकेशन में, टेंशन मत लो, मैं बहुत वीक हूँ मैथ्स में, आप मुझसे तेज हो गया, मेरे को पता है कि आप कर लोगे इसको आराम से, ठीक है, टेंशन नहीं लेना। तो ये हो गया Average Speed. अब हमें क्या निकालनी है, Average Velocity निकालनी है। अगेन सेम केस, टिस्सू अपॉन टिट्टू निकालोगे आप। टोटल डिस्प्लेसमेंट यहाँ पे कितनी है, सेम है यार, स्ट्रेट लाइन मोशन है ना, ए से बी जा रहे हो तो स्ट्रेट लाइन मोशन है, तो, uh, in straight line motion average speed is equal to average velocity. ठीक है, अगर आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट जा रहे हो, स्ट्रेट लाइन मोशन है, तो डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट इक्वल हो जाते हैं ना उससे। हमने क्या सीखा, distance is either greater than displacement और इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट, सीखा हुआ है ना, तो दोनों दोनों इक्वल भी हो सकते हैं। तो स्ट्रेट लाइन मोशन में तो डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट इक्वल ही होंगे, 300 मीटर, टाइम भी सेम लिया हुआ है, तो Average Velocity भी यहाँ पर 1.7 मीटर पर सेकंड ही आएगी। ठीक है, अब हम बात करेंगे हमारे नेक्स्ट पार्ट की, जो है ए टू सी का, है ना, ए टू सी का निकालेंगे अभी हम। ए टू सी में Average Speed हो जाता है अगेन टिड्डू अपॉन टिट्टू, तो यहाँ पर टोटल डिस्टेंस कितनी है, आप ए से बी गए 300 मीटर, 300 मीटर के बाद 100 मीटर आप वापस आए, तो 400 मीटर का यहाँ पे टोटल डिस्टेंस हो गया, है ना। और टोटल टाइम कितना हो गया सर, जाते वक्त 170 सेकंड और फिर वापस आए तो 60 सेकंड एक्स्ट्रा लिया, तो 170 प्लस 60 230 सेकंड्स हो गए, तो 230 सेकंड, तो 0 0 काट देते हो आप, है ना। 40 बाई 23 अगर आप करोगे तो अगेन ये 1 पॉइंट समथिंग पे आएगा, कितना बच जाता है, 17 बच जाता है, 17 बच जाता है तो 170 हो जाएगा, 170 हो जाएगा तो 46, अ, 46 के बाद 69, 69 को अगर मैं दुगना कर दूं भी तो आपका 120, 138, हाँ बराबर, तो वी कैन सी ये जाएगा आपका 1.6 मीटर पर सेकंड के आसपास मेरे ख्याल से, है ना, 1.6 जाना चाहिए। 23 अगर मैं इंटू 6 करता हूँ, सिक्स थ्री ज़ा नाइन, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, थ्री, नहीं यार सिक्स थ्री ज़ा नाइन, नहीं भाई, 23 इंटू सिक्स, सिक्स थ्री ज़ा नाइन बोल रहा हूँ, सॉरी गाइस, 23 इंटू सिक्स सिक्स एटीन, वन कैरी, हाँ तो 139 जाएगा बराबर, 1.6 मीटर पर सेकंड है, बराबर है, ठीक है। अब अगर मुझे निकालना है तो मुझे निकालना है Average Velocity. Average Velocity होती है total displacement over total time. यहां पर चीजें थोड़ी सी बदल जाएंगी। डिस्प्लेसमेंट कितनी है अभी यहां पर भाई, ये आपका इनिशियल पोजीशन है, ये आपका फाइनल पोजीशन है, है ना। तो यहां से बी से सी तक 100 मीटर है, तो यानी कि भाई 100 मीटर हो गया, और ये टोटल आपका 300 मीटर है, है कि नहीं। तो ये आपका फाइनल पोजीशन है, तो भाई कितना बच गया यहाँ पर, ए से सी कितना बच गया, 100 मीटर, यहाँ से यहाँ तक, तो ये कितना बच गया, 200 मीटर का बच गया। तो आपका डिस्प्लेसमेंट हो गया 200 मीटर का डिवाइड बाय टोटल टाइम कितना, टोटल टाइम सेम रहेगा भाई, ए से सी जाने में टोटल टाइम कितना है 230 है, वो तो सेम रहेगा, उसमें कोई बदलाव नहीं आएगा। तो 0 0 कट गई आपकी। अब 20 बाई 23 हो गया, यानी कि 40 बाई 23 का आधा मान लो, तो 0.8 मीटर पर सेकंड यहाँ पर जवाब आ जाएगा, है ना। 40 बाई 23 है, 1.6 आया था, और 20 बाई 23 यानी कि इसका एग्जैक्ट आधा 0.8 आएगा। एक ही बात है, समझ पा रहे हो इस बात को, बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है, ठीक है, बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है। यानी कि भाई फाइव बाई टू कितना होता है, फाइव बाई टू होता है 2.5, ठीक है, अगर मैं फाइव बाई फोर कर दूं तो टू पॉइंट फाइव का आधा होगा ना, वन पॉइंट टू फाइव होगा ना, समझ रहे हो ना। तो वही सेम चीज यहाँ पर कर रहा हूं मैं, फोर्टी बाई ट्वेंटी थ्री है तो वन पॉइंट सिक्स। अब अब डिनोमिनेटर दोनों में केसेस सेम है तो लेकिन फोर्टी के बदले ट्वेंटी हो गया तो उसको और आधा कर दो, जीरो पॉइंट एट हो जाएगा। ठीक है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट। ठीक है बेटा, तो ये हो गया आपका एक और बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड डायरेक्ट सवाल जहां पर आपको डिस्टेंस दिया, डिस्प्लेसमेंट निकाला, फॉर्मूला डालो, निकालो जवाब। ठीक है, ओके, अब हम आगे बढ़ते हैं। One more very interesting question आपके आ, क्या कहते हैं Average Speed और Average Velocity से लेकर थोड़ा सा डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट भी यहाँ पर कवर अप हो जाएंगे, अच्छा लगेगा करने में इसको सॉल्व। ठीक है, तो यहाँ पर ध्यान से देखो सब लोग, बहुत अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है, देखो यहाँ पे ध्यान से, ये भी अगेन डीसी पांडे से उठाया मैंने। ठीक है ना, तो a farmer has to go 500 metre due north. अच्छा, तो 500 मीटर हम ऊपर जा रहे हैं अभी, 500 मीटर ड्यू नॉर्थ जा रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर बनाते हैं हम, तो हमने पॉइंट मान लो, इसको मान लिया पॉइंट ए, पॉइंट ए से हम नॉर्थ की तरफ गए 500 मीटर। ठीक है बेटा, पॉइंट बी तक गए। अब आगे क्या है भाई, 400 मीटर ड्यू ईस्ट, फिर पॉइंट बी से पॉइंट सी गए 400 मीटर। ठीक है, 400 मीटर मान लीजिए पॉइंट सी। चलो आगे क्या है फिर, एंड 200 मीटर ड्यू साउथ, फिर ठीक है भाई, फिर 200 मीटर हम साउथ की तरफ आए, 200 मीटर, परफेक्ट है। ठीक है, तो ए बी सी डी हो गया हमारा। Okay, if he takes 20 minutes to reach the field, तो ये रास्ता ए से डी जाने के लिए, ये इसके फील्ड तक जाने के लिए रास्ता है हमारा। ठीक है, 20 मिनट लगे इसमें, तो टाइम कितना है 20 मिनट्स। तो जाहिर सी बात है हम इस टाइम को कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे हमारे सेकंड्स में, क्योंकि आपका डिस्टेंस तो यहाँ पे मीटर में दिया गया है, तो आपका फिर टाइम भी सेकंड्स में होना चाहिए। 20 मिनट को सेकंड्स में कन्वर्ट करेंगे, कितना होगा भाई, 60 इंटू ट्वेंटी हो जाएगा। तो बेसिकली आपका अगर मान लो 10 मिनट में आपका 600 सेकंड होता है, क्योंकि 5 मिनट में 300 सेकंड होता है ना, तो 10 मिनट में 600 सेकंड होगा, 20 मिनट में उसका डबल हो जाएगा 1200 सेकंड। ठीक है, तो 1200 सेकंड्स आपका यहाँ पर हो जाएगा टाइम। परफेक्ट है ना गाइस, गलत है तो बता देना मेरा। तो 20 इंटू सिक्सटी सेकंड्स भी करेंगे तो सिक्स टू ट्वेल्व और दो जीरो बारह सौ सेकंड होते हैं बराबर। ठीक है, परफेक्ट, ये हो गया आपका भी। चलो अब ध्यान देंगे, अब ऑफकोर्स ही बात है, हमें पहले क्या निकालना है, what distance he has to walk to reach the field, distance निकालना है हमें। अरे भाई साहब इतना इजी सवाल, टोटल डिस्टेंस कितना है भाई यहाँ पर, अरे कुछ और कलर चूज किया था, ये कहां से आ गया है ना। टोटल डिस्टेंस कितना है यहाँ पर, डिस्टेंस कितनी होगी भाई, 500 मीटर प्लस 400 मीटर प्लस 200 मीटर है ना, तो 111 मीटर आप गया हो गया टोटल डिस्टेंस। बात खत्म, पहला सवाल सॉल्व। दूसरा क्या है भाई, what is the displacement from his house to the field, ये अच्छा सवाल है। डिस्प्लेसमेंट क्या है यहाँ पे भाई, इनिशियल पोजीशन ए है, फाइनल पोजीशन डी है, तो इन दोनों के बीच में जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगी वो आपकी होगी आ, प्यारा सा नन्ना सा मुन्ना सा डिस्प्लेसमेंट है ना। तो ए और डी के बीच में अगर मैं ऐसी एक लाइन बना दूं तो ये हो जाता है मेरा डिस्प्लेसमेंट। सर अब ये डिस्प्लेसमेंट कैसे निकालें हम, अच्छा कैसे निकालेंगे, एक बहुत सिंपल सा तरीका है। ठीक है, हम एक काम करेंगे, ये जो है ना इसको एक ट्राइंगल में कंप्लीट करेंगे। मान लीजिए कि ये पॉइंट तक मैं यहां ला दिया, और ध्यान से देखो, ध्यान से देखो यहाँ पर, ठीक है, ये मैंने ऐसे एक ट्राइंगल बना दिया, ये जो है ये आपका डिस्प्लेसमेंट है, ये हमें निकालना है। ठीक है, ये मान लो मैंने यहां पर इसको पॉइंट ई लिख दिया, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट क्या होगी फिर इस ट्राइंगल की, हाइपोटेनस हो गई, है ना, ये आपका परपेंडिकुलर हो गया और ये आपका बेस हो गया, ठीक है। तो उल्टा समझ लेना, ये 90 डिग्री है, ये 90 डिग्री है, तो ये बेस मान लो, ये परपेंडिकुलर मान लो और ये हाइपोटेनस हो गया आपका। परफेक्ट ना, कोई गलत तो नहीं बोल रहा मैं। अब सर ये डिस्टेंस कितनी है, क्योंकि मैं पाइथागोरस थ्योरम के थ्रू अभी निकाल सकता हूँ डिस्प्लेसमेंट, है ना, पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करके मैं डिस्प्लेसमेंट निकाल सकता हूँ क्योंकि वो हाइपोटेनस है, मेरे को बस परपेंडिकुलर और बेस की जरूरत है। बेस कितना है, परपेंडिकुलर कितना है, वो समझते हैं। तो परपेंडिकुलर तो भाई इक्वल टू 400 मीटर है, है ना, परपेंडिकुलर ए तो 400 मीटर हो जाएगा, है ना, ये दोनों सेम है ना, ठीक है। और ये डी कितना है भाई, भाई ये पूरा 500 है, 500 में से 200 तो ये ले गया, तो बचा कितना, 300, है ना। दोबारा बता रहा हूं, देखो ये टोटल यहां से यहां तक, यहां से यहां तक 500 है, यहां से यहां तक तो 200 हो गया, बचा कितना, 300, 300 मीटर हो गया आपकी बेस। तो बेस आ गई, परपेंडिकुलर आ गई, हाइपोटेनस आ जाएगी, परफेक्ट है, बहुत ईजी है। आप ऑलरेडी गेस कर सकते हो, जब 3 और 4 होता है साथ में, हमेशा जो जिसका हाइपोटेनस आता है वो 5 आता है, यानी कि 500 मीटर आना चाहिए। करके देख लेते हैं ना। क्लियर हो गया बेटा, कोई कंफ्यूजन तो नहीं है इसमें, इसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं है, बराबर है ना, ठीक है। तो इस ट्राइंगल को बोल देंगे हम, ठीक है। So from triangle A D E, ठीक है, from triangle A D E H square is equal to P square plus B square, ठीक है। मान लीजिए कि हमने इसको एच मान लिया, इसको पी और इसको बी मान लिया, ठीक है, मान लीजिए। तो आपका परपेंडिकुलर स्क्वायर कितना है भाई, 400 का स्क्वायर है, प्लस बेस कितना है, 300 का स्क्वायर है, परफेक्ट। तो यहां पर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सोलह सौ, सोलह सौ नहीं, एक लाख साठ हजार, अच्छा, प्लस ये कितना हो जाएगा भाई, 9 और 4 0 1 2, ठीक है, तो कितना हो गया 90,000, बाप रे 90,000, ठीक है। तो h will be equal to root of 1,60,000 plus 90,000 कितना हो जाएगा, 2.5 लाख, कितना हो जाएगा, 2.5 लाख, ठीक है। और 2.5 लाख का फिर अंडर रूट कितना होता है, वही भाई 25 का 5 होता है, 2 जीरो कम कर दो तो 500 मीटर, 500 मीटर आपका हो गया हाइपोटेनस उर्फ डिस्प्लेसमेंट। परफेक्ट है, ठीक है, क्लियर हो गया, कोई टेंशन तो नहीं है। तो ए आपको पहला पार्ट आ चुका है, दूसरा पार्ट हो चुका है, अब आगे बढ़े, पहला दूसरा हो चुका है, अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सवाल करने की कोशिश करते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से। आज आप ध्यान से देखो, थर्ड पार्ट क्या है, थर्ड पार्ट और ईजी होगा। क्या पूछा है, थर्ड पार्ट पूछा है what is the average speed of the farmer. अब Average Speed का तो आप क्या कहते हैं, भगवान बन चुके हो, है ना। Average Speed है टिड्डू अपॉन टिट्टू, टोटल डिस्टेंस कितनी आपने निकाली हुई है, देखो 1100 मीटर, तो 1100 और टोटल वक्त कितना है वहां पे हमने निकाला हुआ है सेकंड्स में 1200, है ना। तो 0 0 0 0 तो कट गया, 11/12 हो गया। 11/12 माने तो 0.11 है, तो अगर मैं बोलूँ तो 12 5 60, 12, 12 5 60, 12 6 72, 72 84, तो मतलब एक सौ, अच्छा तो 110 हो जाएगा ना, 100 तो आठ, तो 9 बार हो गया 108, है ना, तो 9 बार हो जाता है 108, 0.9, और फिर 2 बच जाएंगे तो फिर एक बार जाएगा, ठीक है। तो 0.91 मीटर पर सेकंड आपका एक्चुअल Average Speed होना चाहिए। अगर हम बात करेंगे average velocity, fourth average velocity होगा, हाँ what is the average velocity आप देख सकते हो, तो ये हो जाएगी टिस्सू अपॉन टिट्टू, है ना। चौथा क्या बोल रहा है भाई, चौथा टोटल डिस्प्लेसमेंट कितने निकाल दिया आपने, 500 है सर, और टोटल टाइम कितना है 1200 है, तो ये तो और ईजी हो गया, जीरो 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 काट दो तो फाइव बाई ट्वेल्व बन जाता है आपका, ट्वेल्व बाई फाइव माने कि ट्वेल्व फोर ज़ा फोर्टी एट हो जाएगा, है ना। तो जीरो पॉइंट फोर फिर बचेगा दो, फिर zero point four one metre per second जवाब आ गया, ठीक है, इजी समझ में आ गया। तो अच्छे से आपका अभी Average Speed Average Velocity का बेसिक कॉन्सेप्ट का you know आदत बन चुका है, फॉर्मूला कैसे लगाना होता है समझ में आ गया। चलो अगर ये समझ में आ गया आपको तो हम थोड़ा सा लेवल थ्री पे जाते हैं, थोड़ा सा डिफिकल्टी बढ़ाते हैं। अब मैं आपको खुद एक सवाल देने की कोशिश करूंगा। ये, ये जो सवाल आप देख रहे हो ये जेईई मेंस में आया हुआ है, ठीक है, ये जेईई मेंस में आया हुआ है, मेंस में या एडवांस में आया हुआ है, नहीं एडवांस में नहीं, बहुत पहले के एडवांस में आया हुआ है। अभी फिलहाल ये जेईई मेन का लेवल, जेईई मेन के लेवल का सवाल है, बहुत ईजी है ये। In one second a particle goes from point A to point B moving in a semi circle. अभी हम लेवल टू जा रहे हैं, अभी लेवल टू है हम, सो लेवल टू बोला, लेवल थ्री जा रहे हैं, लेवल टू तो हो गया, लेवल थ्री जा रहे हैं। जो एग्जाम्पल्स मैंने दिए थे नाइन्थ ग्रेड के लेवल के सवाल, वो लेवल वन पे आते हैं, ठीक है। In one second a particle goes from point A to point B moving in a semi circular path. आप देख सकते हो पॉइंट ए से बी जा रहा है इन अ सेमी सर्कुलर पाथ, और यहाँ पर आप देखो रेडियस भी दिया हुआ है वन मीटर, सेंटर से भाई जो कोई भी लाइन सर्कल के पेरीमीटर को छूती है वो रेडियस बन जाती है। तो यहाँ पर ये वन मीटर दी हुई है आपको, ये आपका रेडियस है, क्या है आपका रेडियस है, है ना। Find the magnitude of average velocity. अब Average Velocity निकालनी है, बहुत ही लड्डू केस, बहुत ही लड्डू। तो Average Velocity होती है total displacement upon total time. यहाँ पर भाई डिस्प्लेसमेंट कितनी है, आ, जब इंसान पॉइंट ए से पॉइंट बी जाता है, आप देखोगे एक सेमी सर्कुलर आर्क जब बनाता है तो ए से बी में जो डिस्टेंस है आप देखोगे यहाँ पर रेडियस और ये रेडियस, तो यानी कि टू आर यानी कि डायमीटर का डिस्टेंस कवर करता है। ये हमने सीखा हुआ है पिछले सेशन में भी। तो टू आर हो गया आपका total displacement divide by total time. बोल रहा है कि एक सेकंड में कर दिया ना इसने, तो पॉइंट ए से बी में एक सेकंड में चला गया वो इन वन सेकंड, तो टोटल टाइम तो एक सेकंड हो गया। सो टू आर और आर कितना यहाँ पे वन दिया हुआ है, तो वन डिवाइड बाई वन, तो वैल्यू कितनी होगी टू मीटर पर सेकंड। बहुत ईजी सवाल, बहुत बहुत ईजी सवाल, बहुत ईजी सवाल है ना, ठीक है, बेसिक लेवल हो गया। चलो अब आगे बढ़ते हैं लेवल थ्री के कुछ डिफिकल्ट सवालों को। तो यहां पर मैं आपको एग्जांपल देता हूं, आप सॉल्व करके बताना है, ठीक है। मैं आपको यहां पर एक एग्जांपल देता हूं, आप सॉल्व करके बताइएगा कि भाई इसको कैसे सॉल्व करते हैं। और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है जो मैं पूछ रहा हूं, क्योंकि ये सेम सवाल आपको NEET में आया हुआ है, ठीक है। पहले मैं सवाल पूछूंगा, फिर मैं आपको NEET जैसे आए हुए दिखाऊंगा भी, ठीक है। तो सबका पूरा ध्यान यहाँ पे बेटा, सबका ध्यान यहाँ पर, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, क्वेश्चन, ठीक है, ध्यान से देखो। मान लीजिए कि आप पॉइंट ए से शुरुआत कर रहे हो, ठीक है, मान लीजिए कि आप पॉइंट ए से शुरुआत कर रहे हो और पॉइंट बी की तरफ जा रहे हो, डिस्टेंस मान लीजिए यहां पर डी है, ठीक है, और ए से बी जाने के लिए टाइम टी वन है, ठीक है। फिर आप यही सेम डिस्टेंस दोबारा कवर कर रहे हो, ठीक है, यही सेम डिस्टेंस आप दोबारा कवर कर रहे हो, यानी कि यहां पर डिस्टेंस डी है, ठीक है, और टाइम टी टू है, ठीक है। आप पॉइंट ए से बी गए, डिस्टेंस डी है, पॉइंट बी से सी जा रहे हो, डिस्टेंस डी है, दोनों वक्त आपने सेम डिस्टेंस कवर किया हुआ है, इसलिए मैंने डी वन डी टू नहीं लिखा। टाइम अलग अलग है, ए से बी जाने में टाइम टी वन है, बी से सी जाने में टाइम टी टू है, ठीक है। अब आपको यहां पर इन दोनों केसेस के लिए Average Velocity निकालनी है point A to C, point A to C आपको Average Velocity निकालनी है, ठीक है।
ए टू सी आपको Average Velocity निकालनी है। कैसे निकालोगे? ट्राई करो, मेरे साथ ट्राई करो, खुद करने की कोशिश करो, मेरे साथ भी ट्राई करो। मेरे साथ कर लोगे तो फिर बहुत अच्छी बात है, नोट डाउन करो, शुरू करो। हम देखो सेम सीधे तरीके से जाएंगे, ठीक है। और इसके बाद यही सेम मैं आपको फिर नंबर से करके भी दिखाऊंगा, ठीक है। ये डेरिवेशन क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि आपके NEET में ये डेरिवेशन बेसिस न्यूमेरिकल आते हैं जहां पे नंबर्स नहीं होते, ऐसे वर्ड्स होते हैं, इसलिए आपको ये करना बहुत जरूरी है, ठीक है बेटा। बात समझ में आ रही है, क्लियर हो रही है ना? होना बहुत जरूरी है, वरना तो फिर दिक्कत में आ जाएंगे, ठीक है, बराबर। और ये भी काम कर लो, मान लो ए से बी जाने में आपकी velocity v1 है और बी से सी जाने में आपकी velocity v2 है, ये भी अज्यूम कर लो, कोई इशू नहीं, ठीक है। ए से बी जाने में velocity v1 है और बी से सी जाने में velocity 2 है, v2 है, इसलिए तो ना, इसलिए तो आपका डिस्टेंस सेम होने के बावजूद डिफरेंट डिफरेंट टाइम क्यों लग रहा है? क्योंकि velocity अलग अलग है, है ना। वरना तो भाई डिस्टेंस सेम है तो वक्त भी एक ही लगना चाहिए, वक्त अलग क्यों है? क्योंकि भाई पहले मैं 20 मीटर मीटर पर सेकंड की स्पीड चल रहा था, उसके बाद में 40 के स्पीड में दौड़ने लग गया, तो मेरी velocity बदल गई तो टाइम ही बदल जाएगी, डिस्टेंस तो सेम है, ठीक है, बात क्लियर है। और हाँ, तीनों चीजें वेरिएबल नहीं हो सकती, कोई एक चीज कांस्टेंट होना जरूरी है, तीनों चीजें वेरिएबल नहीं हो सकती, कोई एक चीज तो कांस्टेंट जरूर होगी, ठीक है, क्लियर हो गया। चलो अब इसको कैसे करेंगे हम? भाई हम जानते हैं हमारे Average Velocity, और हम जानते हैं कि v1 plus v2 by two नहीं करना है Average Velocity केस में ना, क्या करना होता है? Total displacement upon total time होती है average velocity. Same derivation average speed के लिए भी होगा, क्योंकि स्ट्रेट लाइन मोशन है, सेम डेरिवेशन Average Speed के लिए भी होगा, तो एक एक कर लो तो समझ में आ जाएगी। तो total displacement upon total time, ठीक है। चलो अब देखते हैं यहां पर क्या है, डिस्प्लेसमेंट क्या है यार, यहां पर यार ए से बी डी है और बी से सी डी है, तो डी प्लस डी हो गया, डी प्लस डी हो गया, ठीक है। टोटल टाइम कितनी है? T one plus T two, T one plus T two, बराबर, मजा आ गया, ठीक है। तो डी प्लस डी क्या होता है? टू डी होता है। और टी वन टी टू क्या होता है? टी वन टी टू क्या होता है? टी वन कैसे निकालोगे? तो मान लीजिए कि भाई मेरे पास velocity का नॉर्मल फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम या डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, क्योंकि स्ट्रेट लाइन मोशन है, distance is equal to displacement. तो टाइम क्या हो जाता है? टाइम आपका हो जाता है velocity इनटू डिस्प्लेसमेंट या डिस्टेंस। तो टाइम में ऊपर गया, सॉरी गलत लिख दिया मैंने, है ना। तो यहां पर आप देखोगे मैं टाइम को ऊपर ले जाऊंगा, अरे बब्बू, हाँ, तो ये velocity है, ये टाइम है, ठीक है। अगर मैं टाइम को ऊपर ले जाऊंगा तो टाइम क्या बन जाएगी? टाइम ऊपर चल जाएगी, डिस्टेंस अपॉन velocity बन जाएगी, यानी कि डिस्प्लेसमेंट अपॉन velocity बन जाएगी, सिंपल है, ठीक है। तो टी वन क्या होगा? D by V one. T two क्या होगा? डी बाई वी टू, है ना, D by V one T one होगा, D by V two T two होगा, सिंपल है। तो यहां पे लिख देते हैं, तो टी वन क्या होगी? टी वन आपकी हो जाएगी डी बाई वी वन, तो मैंने लिख दिया D by V one sir, plus T two क्या होगा? डी बाई वी टू, है ना, डी बाई वी टू लिख दिया मैंने, परफेक्ट है, ऑसम है, बढ़िया है, मजा आ गया, ठीक है। चलो अब आगे करते हैं फिर।
अब इसके बाद अगर मैं Average Velocity निकालना है तो मैं एक काम करता हूँ, d को कॉमन ले, दोनों में से d को कॉमन ले लेता हूँ, ठीक है। सो मेरा बन जाता है टू डी और नीचे मेरा d मैंने कॉमन ले लिया, one by V one plus one by V two, perfect है, ठीक है, सही है। अब देखो डी डी कट जाएगा, डी डी कट गया आराम से, प्यार से कट गया, तो बचा क्या, अब बचा आपका average velocity is equal to two ऊपर है, अब one by V one plus one by V two बचा। अब इसका एलसीएम निकालते हैं, है ना, अब इसका एलसीएम निकालते हैं तो Average Velocity क्या होगी, two divided by one by V one plus one by V two का क्या होता है LCM, V one into V two होगा और ऊपर V one plus V two आ जाएगा। तो बच गई मेरी V one plus V two divided by V one into V two. अब ये V one into V two ऊपर जाएगी, है ना, तो Average Velocity कितनी बन जाएगी मेरी, टू जो ऑलरेडी है वी वन वी टू ऊपर गया तो two V one V two divided by V one plus V two. ये मेरा एक बहुत इंपॉर्टेंट फाइनल वैल्यू बन जाता है। और अगर आप लोगों ने मेरे साथ क्लास नाइन्थ पढ़ा हुआ है तो मैंने आपको ये शॉर्टकट क्लास नाइन्थ में भी सिखाया था कि जब आपका डिस्टेंस सेम होता है तब आप सीधा ये फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हो Average Velocity निकालने के लिए, आपको लंबा चौड़ा डेरिवेशन करने की जरूरत नहीं है। अब से लंबा चौड़ा डेरिवेशन क्या होता है, लंबा चौड़ा कैसे करना होता है, देखो यहाँ पर मैं एग्जांपल समझाता हूँ। पहले इस फॉर्मूला को नोट डाउन करो, फिर मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पर इस फॉर्मूले का इंपॉर्टेंस क्या है। तो ये सेम कॉन्सेप्ट अगर मैं लूँ, ठीक है, सेम कॉन्सेप्ट मैं ले रहा हूं, मैं आपको एग्जाम्पल सम दिखा रहा हूँ, ठीक है, एग्जाम्पल सम मैं करके दिखाता हूँ। देखो पॉइंट ए से पॉइंट बी जा रहे हैं, मान लो दस मीटर कवर किया दो सेकंड में, और पॉइंट बी से सी जा रहे हैं, डिस्टेंस सेम रखनी है ना, दस मीटर दस मीटर, और यहां पर हमने लिया पांच सेकंड, ठीक है, पांच सेकंड मान लो, चलो आठ सेकंड मान लो, क्लियर है, सिंपल है, बहुत सिंपल। मान लो ए से बी जाते वक्त आपकी velocity, मान लीजिए आपकी ए से बी जाते वक्त velocity थी ट्वेंटी मीटर पर सेकंड, नहीं भाई दस बटे दो कितना हो जाता है, दस बटे दो, पाँच मीटर पर सेकंड हो गई, ठीक है। और बी से सी जाते हुए टेन बाई एट आपका हो जाता है, है ना, तो टेन बाई एट हो गया तो फाइव बाई फोर हो गया, फाइव बाई फोर हो गया तो आपका one point two five metre per second हो गया, ठीक है, ये आपका हो गया सिंपल सी। तो अगर मुझे नॉर्मल तरीके से करना है तो Average Velocity का फॉर्मूला क्या होगा, Average Velocity का आपका फॉर्मूला हो जाएगा यहाँ पर टोटल डिस्प्लेसमेंट, यानी कि total displacement upon total time, ये फॉर्मूला लगाना है मुझे, ठीक है। टोटल डिस्प्लेसमेंट कितनी है, टोटल डिस्प्लेसमेंट मेरी है दस मीटर प्लस दस मीटर बीस मीटर, ठीक है। और टोटल टाइम कितनी है आपके, टोटल टाइम है दो सेकंड प्लस आठ सेकंड दस सेकंड, तो आपकी वैल्यू कितनी आ जाएगी सर, टू मीटर पर सेकंड मेरी Average Velocity का वैल्यू आ गया, ठीक है। तो आप ये तरीके से करोगे। अब मान लीजिए यहां पर एक दिक्कत है, यहां पर दिक्कत यह है कि अगर मैं आपको टू सेकंड और एट सेकंड की वैल्यू ना दूं तो फिर आप क्या करोगे, ठीक है। मान लो आपको मैं वैल्यू दे ही नहीं रहा, मैं आपको ये टाइम की वैल्यू नहीं दे रहा, जो NEET के एग्जाम वाले करेंगे, जो आपके NEET के पेपर में ये टाइम नहीं दी जाएगी, मान लो नहीं दिया गया, मैं इसको लिख रहा हूं टी वन टी टू, ठीक है, मैं उसको लिख रहा हूँ टी वन टी टू लिख रहा हूँ। तब आप क्या करोगे फिर? तब तो फिर आपको गेस करने पड़ेंगे। गेस मतलब गेस की जरूरत नहीं है। आप जैसे हमने पिछले सवाल में किया था कि भाई हमने अज्यूम कर दिया टी होती है डी अपॉन वी, है ना। आपने मेरे को सर डी और वी की डी और वी की वैल्यू दोनों दी गई है, तो मैं वहां से निकाल सकता हूं, है ना। मेरी टी वन क्या हो जाएगी, D by V one, T two क्या हो जाएगी, डी बाई वी टू। आपने देखो डिस्टेंस भी दिया हुआ है, वी भी दी गई है, मैं निकाल दूंगा टाइम। डिस्टेंस दिया हुआ है, वी दी गई है, मैं निकाल दूंगा टाइम, बराबर परफेक्ट है गाइस, बहुत बहुत बढ़िया। अब मान लो मैं थोड़ा और शातिर हूं और मुझे आपका पेपर और डिफिकल्ट बनाना है, तब मैं क्या करूंगा, तो टाइम निकाल दूंगा मैं इसके थ्रू और टाइम की वैल्यू डाल के निकाल दूंगा जब आप सेम आएगी। अब मान लो कि अगर मैं यहां पर आपको ये भी ना दूं, यानी कि डिस्टेंस भी ना दूं, मैं आपको डिस्टेंस भी अगर मैं आपको ना दूं और आपको सिर्फ बोल दूं डी है, फिर आप कैसे सॉल्व करोगे? सिर्फ आपको स्पीड्स दी गई है, फिर आप कैसे सॉल्व करोगे? आप बोलोगे सर जो पिछला फॉर्मूला आपने बताया वो डाल देंगे। मान लो फॉर्मूला आपके पास नहीं है तो फिर लंबा मेथड क्या होगा? आपको लंबे तरीके से करना पड़ेगा, यानी कि जैसे हमने यहां पर डिराइव किया है ना एग्जैक्टली वैसे करना पड़ेगा। मैं आपको करके दिखाता हूं अभी, ठीक है। तो मान लीजिए आपके पास कुछ भी नहीं है, व्हेन देख लो बेटा मैं बहुत डिटेल में जा रहा हूं, बहुत डेप्थ में जा रहा हूं, आपको इतने बेसिक से सिखा रहा हूं सारी चीजें ताकि पूरा कंफ्यूजन मिट जाए आपका, है ना। So when D and T are unavailable, नहीं दिया गया आपको, तो फिर आप क्या करोगे बेटा? Average Velocity की फॉर्मूला होगी total displacement upon total time, ठीक है। तो यार पता है हमें डी और डी है तो टू डी हो गया, और टोटल टाइम कितना है भाई, T one plus T two हो गया, ठीक है, और कोई वैल्यू नहीं है हमारे पास। और अभी हम जानते हैं कि टी वन क्या होता है, D by V one, T two क्या होता है, डी बाई वी टू, ठीक है, है ना, डी बाई वी वन और डी बाई वी टू होता है। तो ये हो गया टू डी और ये हो गया आपका D by V one plus D by V two. इसमें हम पता है कि डी डी कॉमन कर लेके कट जाएगा, तो टू बच गया आपका डिवाइडेड बाई, और यहाँ पर क्या आ जाएगा एलसीएम निकालने के बाद, या तो आप एलसीएम निकाल दो तो आ जाएगा आपका V one plus V two divided by V one into V two, यही केस है। So two divided by V one plus V two कितना है आपका बेटा, पाँच plus one point two five, six point two five है ना, divided by five into one point two five, five into one twenty five, यानी कि बेसिकली हो जाएगा भाई आपका फाइव एज टेन है ना, five as twenty five, two carry, five two ज़ा ten, twelve, two one carry, five one five, तो सेवन, सेवन पॉइंट टू फाइव हो जाता है, है ना। तो six twenty five by seven twenty five by two करोगे, बेसिकली आपको दो मीटर पर सेकंड आनी चाहिए थी भाई, है? तो सिक्स पॉइंट टू फाइव आएगा ना, five five twenty five, two carry, five twenty five, two carry, पर टेन टू, हाँ सिक्स पॉइंट टू फाइव आएगा, करेक्ट, वही मैं सोच रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर हमने Average Velocity टू निकाली तो यहाँ पर इस फॉर्मूला से भी सेम आनी चाहिए। तो six point two five, six point two five cut गई, दो मीटर पर सेकंड वैल्यू आ गई, है ना। तो आप देख सकते हो अगर आपको सारी वैल्यू दी गए तो भाई नॉर्मल फॉर्मूला इस्तेमाल करो, बहुत बढ़िया, जल्दी हो जाएगा। मान लो एक वैल्यू नहीं है, टाइम नहीं है, डिस्टेंस Velocity दी गई है, फिर आप टाइम को डिस्टेंस Velocity के टर्म्स में निकाल सकते हो, तब भी हो जाएगा, या तो फिर आप स्ट्रेट फॉरवर्ड ये निकाल दोगे।
अब मान लो आपको कुछ भी नहीं दिया हुआ है, तब आपको इतना लंबा मेथड फॉलो करना पड़ रहा है जवाब निकालने के लिए। इससे बेहतर क्या होगा? इससे बेहतर अगर आपको किसी भी केस में जहां पर डिस्टेंस कांस्टेंट है, A B B C distance constant है, तब वहां पर आप Average Velocity का straight forward formula two V one V two divide by V one plus V two का इस्तेमाल कर सकते हो। सब जगह एप्लीकेबल होगा ये सवाल, सब जगह एप्लीकेबल होगा ये फॉर्मूला, लेकिन कंडीशन एक ही है, डिस्टेंस सेम होना चाहिए उस केस में। जो भी केसेस आपके पास है उन सब जगह डिस्टेंस सेम होना चाहिए, तब आराम से हो जाएगा। ठीक है बेटा, चलो चलो करके देखते हैं। ये है आपका NEET 2007 का सवाल, ठीक है, NEET 2007 का सवाल। गेस करो क्या जवाब होगा इसका। सवाल देखो, a car moves from X to Y, ठीक है, a car moves from X to Y, X to Y एक कार जा रही है, ठीक है, with a uniform speed VU, जाते वक्त उसकी स्पीड है VU, and returns to Y, ठीक है, और उसके बाद वापस Y से X आ रही है with a uniform speed of VD, the average speed for this round trip is. तो अब यहां पर आराम से गेस कर सकते हो ना कि सर X से Y जाने का distance will be equal to Y से X आने का डिस्टेंस। तो यहां पर अगेन डिस्टेंस सेम है, डिस्टेंस सेम है तो Average Velocity की फॉर्मूला क्या हो जाती है, two V one V two के बदले यहां पर velocity दिया हुआ है V U V D divided by V U plus V D, ये सेम फॉर्मूला बन जाएगा इसके लिए। तो कौन सा है Average Velocity का फॉर्मूला यहाँ पर देखो, ये बन गया ऑप्शन बी। इजी, 2007 का बहुत इजी सवाल, इसलिए मैंने आपको डेरिवेशन करवा दिया ऑलरेडी ताकि आपको ये आइडिया लग जाए आराम से। परफेक्ट है गाइस, मजा आ गया। चलो ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, अब कुछ सवाल सॉल्व करते हैं, ठीक है। देखो ये 2023 का सवाल है, यानी कि पिछले साल का सवाल है गाइस, लास्ट ईयर क्वेश्चन 2023 का, बहुत सिंपल सवाल, Average Speed Average Velocity का, ऐसे कर लोगे अब ऐसे, ठीक है। क्या सवाल है भाई? A vehicle travels half the distance, a vehicle travels मान लो पॉइंट ए से पॉइंट ए से सी जाना है, आधा डिस्टेंस बोला गया है तो पॉइंट बी मान लो आधा डिस्टेंस बोला गया है विद स्पीड v, ठीक है, विद स्पीड v कवर कर रहा है, and the remaining distance with speed two v, तो आधा डिस्टेंस, तो ये भी मान लो d है तो ये भी d है, आधा आधा इक्वल डिस्टेंस हो गया यहाँ पर, इट्स Average Speed इज। तो आप क्या करोगे यहाँ पर, यहाँ पर सेम फॉर्मूला लगाओगे आप, two V one V two divided by V one plus V two, बहुत ईजी सवाल है ना बेटा। तो टू इंटू वी वन कितना है, वी है, और वी टू कितना है, टू वी है, ठीक है, V one plus V two यानी कि वी प्लस टू वी बराबर। सो ये हो गया टू इंटू टू फोर और वी इंटू वी हो गया V square, V plus two V हो जाता है थ्री वी, वी स्क्वायर और ये कट गया तो फोर वी बाई थ्री आपका फाइनल आंसर खत्म। इतना इजी सवाल देख रहे हो, 2023 का NEET का सवाल है ये, ऐसे होती है ऐसे सवाल, बढ़िया गेस कर लोगे आप तो, इतना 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 शातिर बन चुके हो क्योंकि ये तो आप आराम से कर लोगे।
बढ़िया गाइस, परफेक्ट है, कॉन्फिडेंस आ रहा है। मैंने बोला था सर ये तो लेवल थ्री के सवाल होने वाले, लेकिन लेवल थ्री के सवाल कितने इजी हो गए ना, अब और इजी होंगे गाइस। जितने भी हार्डेस्ट टफेस्ट सवाल मैं करवा रहा हूँ आपको जो आ जाते हैं NEET में, जेई में, आप ऐसे कर लोगे, मेरे को इतना कॉन्फिडेंस है आपके अंदर। मैं मजाक में नहीं कहता कि हम हैं NEET के खिलाड़ी, NEET खेल खेल में निकाल देंगे, हम निकालेंगे खेल खेल में, ठीक है। बढ़िया गाइस, परफेक्ट हो गया। चलो अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट सवाल करते हैं। चलो भाई ये, ये सवाल है आपकी डीसी पांडे जी की किताब में जो क्लास नाइन्थ का उठाया हुआ है, डिट्टो है ये, क्लास नाइन्थ का एक्सरसाइज सवाल है, ये डिट्टो उठाया हुआ है प्रैक्टिस के लिए, कर लो एक बार practice. Abdul while driving to school computes the average speed of for his trip to be 20 kilometre per hour, ठीक है। घर से पॉइंट ए, घर से स्कूल जाने के लिए अब्दुल जी 20 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जाते हैं, ठीक है। अब on his return trip, return trip है, रिटर्न ट्रिप यानी कि भाई ए से बी गया, बी से ए आ रहे हैं, तो अगेन दोनों केसेस में आपका डिस्टेंस सेम है, तो बी से ए आने के लिए सेम रूट ही बोला गया ना, Average Speed बन जाती है चालीस, फोर्टी किलोमीटर पर आवर। तो आप क्या करोगे, आप सीधा फॉर्मूला लगाओगे, सॉल्व करोगे Average Speed, है ना। तो Average Speed कितनी होगी, two V one V two divided by V one plus V two. आप चाहो तो लंबे तरीके से करके भी देख सकते हो, सेम जवाब आएगी, ठीक है। So two into twenty into forty divide by twenty plus forty sixty, zero zero cut गया, टू थ्री ज़ा टू टेन ज़ा, ठीक है। तो यहाँ पर वैल्यू कितनी आ जाएगी, ten plus four forty, forty into two eighty, eighty by three हो गया, eighty by three, eighty by three twenty, नहीं ना यार, टू नहीं टेन बचा ना, हाँ ten into four forty, forty into eighty, eighty by three हो गया, eighty by three twenty four होती है क्या, क्या हो गया फिर, गलत हो गया मेरे से, मैं ना काटने में इतनी गलती कर लेता हूँ, मेरा, मेरा खुद का कैलकुलेशन इतना कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है ना, मैं रुक जाऊँ मैं कर लेता हूँ। <laughs> Two into twenty into forty divided V plus V two is sixty, हाँ ठीक है। तो यहां पर क्या होगा, सेम कॉन्सेप्ट आएगा, एटी बाई थर्टी आएगा ना, गलत क्या करना, थर्टी जीरो जीरो कट गया, ठीक है, सेम है भाई, twenty into four eighty, eighty by three, हाँ तो एटी बाई थ्री कितना होगा गाइस, एटी बाई थ्री सही कर रहा था, मेरे को मैं कंफ्यूज हो गया पता नहीं क्यों। सो थ्री टू ज़ा सिक्स हो जाएगी, थ्री टू ज़ा सिक्स, ट्वेंटी बचा, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, ठीक है, और दो बच गया तो थ्री, नहीं नहीं थ्री टू ज़ा सिक्स, दो बचा, ट्वेंटी, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, फिर दो बच गया तो फिर थ्री के बेसिस में तो ट्वेंटी सिक्स पॉइंट सिक्स हो जाएगा, तो ट्वेंटी सिक्स पॉइंट सिक्स करे जाती रहेगी, मीटर पर सेकंड आपकी वैल्यू आ गई। मैं ही कंफ्यूज हो जाता हूँ अपने कैलकुलेशंस के लिए। <laughs> ठीक है, बराबर है, परफेक्ट है, इजी हो गया बहुत। क्लास नाइन्थ का सवाल था ये, बहुत इजी, बहुत इजी। उसमें शायद वैल्यूज थोड़ी डिफरेंट थी, मेरे को याद है क्लास नाइन्थ में इसका जवाब 24 किलोमीटर पर आ रहा था, जितना मेरे को याद है। चलो, a car covers the first half of the distance between two places at speed of 40। तो v1 आपको, अब तो डायग्राम में बनाने की जरूरत नहीं, आप तो आप फोड़ दोगे। v1 40 है और सेकंड हाफ जब लिख रहा है डिस्टेंस सेम है तो बस सीधा लिखो भाई 40 60 है ना। अब देखो डायग्राम बनाने के बाद देखो कितनी क्लैरिटी मिल रही है, आप खुद इमेजिन कर पा रहे हो, ए से बी 40, बी से सी 60, डिस्टेंस सेम है तो सेम फॉर्मूला लग जाएगा, है ना। तो क्या हो जाएगा भाई, average velocity will be equal to total displacement upon total time. लगाने की जरूरत नहीं है, two V one V two divide by V one plus V two लगाना है। डर मत जाना कि अभिषेक सर ने ये फॉर्मूला क्यों लिखा, ये लिखना था ना सर, हाँ ठीक है। So two into forty into sixty divide by forty plus sixty. I love this question because hundred आया तो जीरो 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 कट जाएगा, है ना, मेरे लिए बहुत ईजी है। Six plus six four twenty four, twenty four into forty eight, K M P H. बहुत इजी सवाल, बहुत इजी सवाल। तेज हो गए, प्रैक्टिस हो रही है, क्वेश्चन तेज हो गया ना? चलो ठीक है, आप थोड़ा और डिफिकल्ट बनाते हैं, आ जाओ। तो आपके दिमाग में ये सवाल तो जरूर आ रहा होगा, ये सवाल तो डेफिनेटली आ रहा होगा आपके सवाल दिमाग में, सर डिस्टेंस सेम हुआ तो आपने फॉर्मूला बता दिया two V one V two divide by V one plus V two, time same हुआ तो क्या? अगर टाइम सेम हुआ डिस्टेंस सेम नहीं हुआ। और बहुत सारे बच्चे ऐसे भी सोच रहे होंगे सर हमने ना क्लास नाइन में एक और शॉर्टकट फॉर्मूला सीखा था जो आपने भी सिखाया था, और वो था V one plus V two by two, V one plus V two by two. ये कब करना होता है सर? सॉल्व बताता हूं, ध्यान से सुनना, बहुत ईजी है, आराम से कर लोगे, ठीक है। तो मान लो यहां पर पॉइंट ए है, पॉइंट ए से पॉइंट बी जा रहे हो, डिस्टेंस यहां पर डी वन लिया आपने और टाइम लग रही है टी, मामला समझ में आ रहा होगा आपको। फिर पॉइंट बी से पॉइंट सी जा रहे हो, डिस्टेंस यहां पर है डी टू, लेकिन टाइम अब भी लग रहा है टी, यानी कि टाइम कांस्टेंट है इस मामले में, डिस्टेंस नहीं है। और ए से बी जाने में आपकी velocity v1 है, बी से सी जाने में आपकी velocity v2 है। अब क्या करोगे बताते हैं ब्रो, बहुत इजी सर, बहुत इजी कॉन्सेप्ट है, है ना। तो अगर मुझे ए टू सी का Average Velocity निकालना है, अगेन स्ट्रेट लाइन मोशन, तो Average Velocity Average Speed का सेम कॉन्सेप्ट लगेगा, टेंशन लेने की बात नहीं है। तो Average Velocity कॉन्सेप्ट लगाना है तो आपका बन जाएगा total displacement upon total time. यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट कितना है सर, मेरा है d1 है और फिर d2 है, है ना। d1 प्लस d2 मेरा टोटल डिस्प्लेसमेंट है। टाइम कितनी है, t प्लस टी है सर, टोटल टाइम मेरी हो जाएगी 2t, है ना। ए से बी के लिए टाइम टी है, बी से सी के लिए टाइम टी है, तो टोटल टाइम कितनी होगी, t प्लस टी, 2t होगी। सेम कॉन्सेप्ट, वो कोई डिफरेंस नहीं है, बराबर है। चलो अब d1 कितनी होती है भाई, d1 कैसे निकालोगे, d1 तो पता नहीं है हमें, टाइम तो चलो 2t हो गया, d1 कैसे निकालोगे यार, जब v1 और t है तो d1 निकाल सकते हैं ना, d1 कैसे निकलेगा, मेरी velocity की फॉर्मूला होती है डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, तो d क्या हो गया, velocity इंटू टाइम होगी ना, velocity इंटू टाइम हो गई, बहुत इजी। तो यहां पर मेरा d1 क्या होगा, मेरा d1 होगा v1 इंटू टी, और मेरा d2 क्या होगा, d2 होगा मेरा v2 इंटू टी, सेम लिख दो इसको यहां पर, ठीक है। तो d1 क्या है, v1 into t plus d2 क्या है, v2 into t divide by two t. आप समझ सकते हो कि भाई टाइम कॉमन आ जाएगा, तो टाइम को अगर मैंने कॉमन ले लिया ऊपर नीचे, तो मेरा बच गया ऊपर v1 plus v2 divide by two, t t cut गई, तो मेरी Average Velocity की फॉर्मूला क्या आ गई, v1 plus v2 by two. यानी कि अगर मेरे किसी सवाल में दिया हुआ है कि टाइम कांस्टेंट है, तो फिर मुझे ये फॉर्मूला अप्लाई करना है v1 plus v2 by two वाला, ठीक है। तो अगर मैं आपको एग्जांपल दूं एज ऑलवेज, जैसे मैंने पिछले सवाल के लिए दिया था आपको डेरिवेशन के लिए, अगर मान लीजिए पॉइंट ए से पॉइंट बी आप जा रहे हो, ठीक है, और यहाँ पर टाइम लिया हुआ है आपका मान लीजिए 20 सेकंड, ठीक है, और बी से सी भी जा रहे हो, टाइम लिया हुआ है 20 सेकंड। डिस्टेंस भाई कुछ ना कुछ कवर्ड है, मान लो यहाँ 10 मीटर है, यहाँ पर 100 मीटर है, फर्क नहीं पड़ता मेरे को, ठीक है। यहाँ पर लेकिन आपकी velocity दी गई है 20 मीटर पर सेकंड की स्पीड दी गई है, और यहाँ पर अगर आप बी से सी आपकी velocity मान लो दी गई है 40 मीटर पर सेकंड, यहाँ पर अगर आपको Average Velocity निकालने के लिए बोलेगा तो आप क्या करोगे, आप करोगे V one plus V two by two. क्यों? क्योंकि यहाँ पर टाइम कांस्टेंट है, ट्वेंटी ट्वेंटी टाइम कांस्टेंट है, डिस्टेंस नहीं। तो आप ट्वेंटी प्लस फोर्टी बाई टू जो मैथमेटिकल एवरेज करते हो वही कर जाओगे आप। बहुत सिंपल सवाल, ठीक है बेटा। एग्जाम्पल दिखाता हूँ, यहाँ पर ध्यान से देखो, ठीक है, बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल है, इसको पूरे ध्यान से देखोगे, बहुत ईजी करना। देखो यहाँ पर क्या दिया हुआ है सवाल में, सवाल में दिया हुआ है आपको कि a car has to cover the distance 60 kilometer if half of the total time, if half of the total time, यानी कि अब टाइम में बंटवारा हो रहा है, डिस्टेंस में नहीं, है ना। सो पॉइंट ए से बी में जाना है, सी में जाना है, और ये टाइम आधा है, ये आधा है, टोटल डिस्टेंस दिया हुआ है 60 किलोमीटर, ठीक है। It travels with speed 80 kilometre per hour, तो आधा टाइम यानी कि टी बाई टू, ये जो आधा टाइम है, it travels at a distance of 80 kilometre per hour, and in rest half time, जो ये आधा टी बाई टू है, it covers speed 40 kilometre per hour. Average speed of the car is, तो आपको फॉर्मूला पता है ना क्या है, क्योंकि यहाँ पर क्लियर है कि भाई टाइम कांस्टेंट है, तो Average Velocity और average speed would be equal to V one plus V two by two. बहुत ईजी सवाल यहाँ पर, ये तो मेंटली कर सकते हो आप। 80 प्लस 40 हो गया 120, 120 बाई टू हो गया 60 kilometre per hour. Extremely easy question, ठीक है, इजी हो रहा है, मजा आ रहा है अभी। अरे सर इतना इजी सवाल आएगा क्या? अरे बिल्कुल ब्रो। तो हाँ, क्लास 11 के एग्जामिनेशन में भी और आपके NEET के एग्जामिनेशन में Average Speed Velocity को आप ऐसे आराम से कर सकते हो, ठीक है बेटा। चलो अब आगे बढ़ते हैं। हाँ भाई, ये, ये मान लो कि भाई साहब आपके जेई एडवांस लेवल का सवाल है ये, ठीक है, ये NEET का नहीं है। अगर आप मुझसे ऑनेस्टली पूछोगे सर NEET में क्या ये सवाल आ सकता है, I would say हाँ आ सकता है। क्यों? क्योंकि अब जेई एडवांस का स्तर थोड़ा और ऊपर हो गया है ना, NEET का स्तर भी थोड़ा ऊपर हो गया। तो जेई एडवांस के पुराने, ये जेई एडवांस का पुराना सवाल है, ठीक है, तो जेई एडवांस के पुराने सवाल कोई कोई सवाल देखे गए हैं आपके NEET में भी, जेई मेंस के भी कोई कोई सवाल देखे गए हैं NEET में भी। तो वैसे सेंस में हाँ ये सवाल मैं कह सकता हूं कि हाँ भाई हो सकता है, हो सकता है आ जाए। बट जब हम इसे करेंगे आपको लगेगा सर इतना इजी है ये। हाँ मैं तो ये बोलूंगा कि भाई ये तो बहुत बहुत ज्यादा इजी है, बहुत ज्यादा इजी है, ठीक है। तो आप पूरे ध्यान से देखो, इसे करने, करने की कोशिश करते हैं, एकदम आराम से बढ़िया सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, बहुत बहुत आराम से करेंगे इसको, एकदम लड्डू लड्डू, ठीक है।
A particle moving in a straight line covers half the distance with speed of 3 meter per second. ठीक है, एक पार्टिकल है जो आधा डिस्टेंस कवर करता है 3 मीटर पर सेकंड की स्पीड से। ध्यान, क्वेश्चन ध्यान से कर लोगे पूरा सवाल हो जाएगा, क्वेश्चन ध्यान से कर लो, ठीक है। A particle moving in a straight line covers half the distance. तो मान लीजिए पॉइंट ए से आपको शुरू करना था और पॉइंट डी तक आप गए, क्योंकि बीच में कोई भी नंबर आ सकता है, इसमें मैंने डी लिख दिया, ठीक है। अब इसका जो टोटल डिस्टेंस है, मान लीजिए टोटल डिस्टेंस आपकी है डी, नहीं पता क्या है, डी है, दिया नहीं है ना पता। इसका आधा डिस्टेंस, आधा यानी कि ये डी बाई टू है यहां से यहां तक, और ये भी डी बाई टू है यहां से यहां तक, ठीक है। आधा डिस्टेंस, इसको मैं पॉइंट बी मान लूंगा, आधे पे मेरा यहां से यहां तक जो मेरा आधा डिस्टेंस है वो थ्री मीटर पर सेकेंड की स्पीड से चल रहा है, ठीक है। अब the other half of the distance is covered in two equal time intervals. B से डी के बीच का जो डिस्टेंस है, मान लो ए से बी में इन्होंने वक्त लिया टी वन, बी से डी के डिस्टेंस को टू इक्वल टाइम इंटरवल्स में बांट दिया। बी से डी के बीच में, यहां पे सी डाल देता हूं मैं, बी से डी के डिस्टेंस को मैंने टी और टी टाइम इंटरवल में बांट दिया, same time interval, equal time interval बांट दिया, ठीक है। और स्पीड दी गई है भाई यहां से 4.5 बी से सी और सी से डी गई है 7.5। The average speed of the particle during this motion is, तो अब मुझे ए से डी तक का Average Speed निकालना है। तो अगर आप इसको ध्यान से देखोगे आपको लगेगा अरे सर ये तो गेम खेल गया हमारे साथ। क्या गेम खेल गया भाई? बी से डी वाला जो पार्ट है वो इक्वल टाइम वाला सवाल है, और पूरा एडी वाला जो पार्ट है वो इक्वल डिस्टेंस वाला सवाल है, है ना। तो अगर मैं बी से डी का पहले सॉल्व करूं, अगर मैं बी टू डी का पहले सॉल्व करूंगा तो मुझे वहां पर क्लियरली सवाल में दिया गया है कि time is constant, time is constant बोला गया है ना कि भाई the other half of the distance is covered in two equal time intervals, equal time interval भाई। तो यहां पर मेरा फॉर्मूला क्या होगा Average Velocity का? मेरा Average Speed का फॉर्मूला आएगा v one plus v two by two, ठीक है। तो we one कितनी है उस साइड में भाई 4.5 और we to कितनी है 7.5 डिवाइड बाई टू, है ना। तो 4.5 प्लस 7.5 यानी कि 8 प्लस 4 तो 12 हो गया, 12 बाई 2 कितनी वैल्यू आएगी 6 मीटर पर सेकंड मेरी वैल्यू आ गई, बहुत ईजी है ना। तो यानी कि यहां से बी से डी तक का जो टोटल स्पीड है Average Velocity मेरे को आ चुकी है 6 मीटर पर सेकंड, परफेक्ट। अब ये 3 मीटर पर सेकंड और 6 मीटर पर सेकंड का जो स्पीड है वो इक्वल डिस्टेंस में बटा हुआ है ना, ए टू डी मेरा इक्वल डिस्टेंस में बटा हुआ है। अब मेरा दूसरा फॉर्मूला लग जाएगा। So from A to D my formula would be, I can say distance is constant, तो मेरा Average Speed का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, two V one V two divided by V one plus V two. So my answer would be two into V one कितनी है आपकी, वी वन आपकी बहुत ही प्यार से, आ, थ्री, और वी टू कितनी है भाई, अभी कितनी निकली छः, डिवाइडेड वी यानी कि थ्री प्लस सिक्स हो गया, है ना। सो टू इंटू आपका हो जाता है एटीन, एटीन थ्री प्लस सिक्स आपका हो जाता है नाइन, नाइन एक बार नाइन, आ, दो बार, तो two into two four metre per second आपकी हो जाती है average velocity for the entire duration. Easy, मजा आया, बढ़िया। ये हो गया आपका जेईई एडवांस का सवाल। तो आपको NEET में ना ही क्लास इलेवेंथ में Average Speed Average Velocity से इससे टफ सवाल आने वाले हैं। I can honestly tell you that नहीं आने वाले हैं। जो भी आज हमने कर लिया उसके ऊपर तो सवाल आपको डिफिकल्ट नहीं आने वाली है। Be very very assured about it guys, कोई टेंशन नहीं, ठीक है। तो अब जाने से पहले बस एनसीईआरटी का एक आखिरी सवाल है, आ, जो, आ, मैं आपको आधा कर दूंगा और इसका जो आखिरी पार्ट होगा मैं चाहूंगा कि आप इसको खुद सॉल्व करने की कोशिश करें। मैं आधा इसलिए भी कर रहा हूं ताकि आपको एक आइडिया लग जाए कि इसको सॉल्व कैसे करना होता है, है ना। मैं आपको आधा अधूरा छोड़ना नहीं चाहता इसलिए, ठीक है बेटा। तो ये बहुत ईजी सवाल है, आपका आज का आखिरी सवाल है। और अब तक बेटा वीडियो अच्छी लग रही है तो make sure to hit the like button, share this video, subscribe to the channel. और आपको बताना चाहूंगा भाई आज जो भी हमने सवाल किए हुए पूरा नोट्स जो है आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक में मिल जाएगी। मैं हर सेशन के नोट उसी लिंक में अपडेट, अपडेट करता हूँ। एक बार आप डाउनलोड कर लोगे तो जिंदगी भर आप उस शीट के साथ रहना, उस शीट में सब कुछ अपडेट होती है। उसमें हमने सारे एनसीईआरटी के सोल्यूशंस को भी अपलोड कर दिया है। अगर आपको मान लो मेरा समझ नहीं आता तो वहां से आप देख सकते हो, कोई टेंशन नहीं है। कहीं और का समझ नहीं आता तो वहां पे देख सकते हो। तो पूरा रिसोर्सेस मैं आपको वहीं पे देते जाऊंगा पूरे साथ, ठीक है। आप बस सब्सक्राइब करते जाओ चैनल को, शीट को डाउनलोड कर देना, ठीक है। तो क्या दिया हुआ है, A man walks on a straight road from his home to a market 2.5 kilometer away with a speed of 5 kilometer per hour, ठीक है। तो मान लो भाई ये आपका होम है, होम से वो गए मार्केट में, ठीक है, एच एन एम जा रहे हैं <laughs> टू पॉइंट फाइव किलोमीटर अवे, तो दो टू पॉइंट फाइव किलोमीटर अवे आपका डिस्टेंस है with a speed of 5 kilometre per hour, ठीक है। तो 5 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आप जा रहे हो, परफेक्ट है, ठीक है। Finding the market closed, he instantly turns and walks back home with a speed of 7.5 kilometre per hour. तो फिर वापस आते वक्त बताया जा रहा है कि आपकी स्पीड है 7.5 किलोमीटर पर आवर, है ना। क्वेश्चन समझ में आ गया। पहला पार्ट क्या है भाई, what is the magnitude of average velocity, है ना। What is the magnitude of average velocity A का Average Velocity का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, Average Velocity का फॉर्मूला क्या होता है? इस केस में आप देखोगे जाते वक्त आते वक्त डिस्टेंस सेम है, तो आप कौन सा फॉर्मूला लगाओगे, two V one V two divide by V one plus V two, बहुत सिंपल है ना। तो टू इंटू वी वन कितनी है फाइव और वी टू कितनी है seven point five, divide by seven point five plus five आपका हो जाता है ट्वेल्व पॉइंट फाइव, है ना, ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ठीक है, बराबर। So this will be equal to 2 into 5 10, 10 into 7.5 is 75, 75 divided by 12.5, कितनी बार में जाएगा ये, अगर 25 हो तो तीन बार में जाए तो 12.5 छह बार में जाएगा, तो 6 मीटर पर सेकंड आपकी Average Velocity होगी। परफेक्ट हो गया। तो ए बहुत सिंपल है, ए बहुत ईजी है, है ना। अब इसमें कॉम्प्लिकेटेड बी वाला पार्ट है, है ना। अब बी पार्ट क्या कहता है, बी पार्ट का फर्स्ट पार्ट, ठीक है, average speed of the man over the interval of time 0 to 30 minute, 0 से 30 मिनट के अंदर इनकी Average Velocity कितनी थी या Average Speed कितनी थी। Average Speed का फॉर्मूला होता है total distance upon total time, T two upon T two. Time आपको मिल गया 30 मिनट्स। 30 मिनट्स को अगर मैं घंटे में कन्वर्ट करूं, क्योंकि यहाँ पे सब किलोमीटर पर आवर में वैल्यू चल रही है ना, तो हम घंटे में कन्वर्ट करते हैं। भाई 30 मिनट होती है आधे घंटे, यानी कि 0.5। टोटल टाइम तो मेरे पास है। डिस्टेंस कितनी है सर? डिस्टेंस कैसे निकालोगे अब यहाँ पर? डिस्टेंस तो पता ही नहीं है Average Speed की। भाई बहुत ईजी है, जब बोला जा रहा है कि भाई मेरी स्पीड ए से बी जाते वक्त 5 किलोमीटर पर आवर है, यानी कि 5 किलोमीटर प्रति घंटे है, तो मेरी स्पीड कितनी होती है, मतलब मेरा डिस्टेंस कितना कवर होगा? 5 किलोमीटर प्रति घंटे, तो मेरा 5 किलोमीटर एक घंटे में कवर हो रहा है ना। कॉमन सेंस ना ब्रो। 5 किलोमीटर पर आवर अगर मेरी स्पीड है, दैट सिंपली मींस कि I am covering 5 kilometre in an hour. तो आधे घंटे में मैं कितना कितना कवर करूंगा? 2.5 किलोमीटर। सही है बात, कॉमन सेंस ना। तो ये ये हम सोच नहीं पाते क्योंकि एग्जाम का प्रेशर होता है ना, तो हम ये सोच नहीं पाते कि अरे यार यहां पे डिस्टेंस तो नहीं है, क्या करेंगे। दिमाग लगाओ, 5 किलोमीटर पर आवर है, यानी कि 5 किलोमीटर घंटे में कवर होगा, आधे घंटे में 2.5 किलोमीटर, यानी कि वो आधे घंटे में मार्केट पहुंच जाते हैं अपने घर से, पूरा डिस्टेंस 2.5 किलोमीटर कवर हो गया उनका। समझ में आ गई? तो टोटल डिस्टेंस कितना हुआ? 2.5। तो यानी कि भाई ये तो बात सेम है कि 5 5 हो गया, तो आपका वैल्यू हो जाएगा यहाँ पर 5 बार, है ना। तो भाई 5 मीटर पर सेकंड आपकी हो गई average speed from 0 to 30 minute. अब सेकंड पार्ट क्या है? सेकंड पार्ट बोल रहा है, तो पहला पार्ट कर दिया हमने, 0 टू 50 मिनट बताओ, 0 टू 50 मिनट बताओ आप। अच्छा, 0 टू 50 मिनट में एक बात तो क्लियर हो गई, 0 to 30 minute, so average speed बतानी है ना, तो average speed is equal to total distance upon total time. और यहां पर आपकी टाइम कितनी है टोटल भाई? 0 टू 50 मिनट, 50 मिनट, 50 मिनट यानी कि टोटल भाई 30 मिनट तक तो ए से बी में पहुंचे, फिर बचा कितना? 20 मिनट। 20 मिनट में आप बी से मतलब एम से वापस एस तक पहुंच गए, पता नहीं हमें, ये हमें नहीं पता है। तो टोटल टाइम कैसे निकालेंगे? 50 बाई 60 कर देंगे, मतलब मिनट को आवर में कन्वर्ट करना है तो 60 से 60 मिनट से डिवाइड करोगे ना, तो 50 बाई 60 लिख देते हैं यहाँ पे टोटल टाइम। यहाँ पर भी हमने 30 बाई 60 लिखा तो 0.5 आया, यहाँ पर 50 बाई 60 लिखेंगे, सिंपल है, तो टेंशन नहीं हो रही ना। मिनट से आवर में कन्वर्ट करना होता है उसको 60 मिनट से डिवाइड करना होता है, है ना बेटा। 30 को 60 से डिवाइड किया तो आधे घंटे आते हैं, 0.5, वहां पे 50 बाई 60। अब टोटल डिस्टेंस कितना है? अच्छा भाई, ये तो हमें पता है कि 0 से 30 मिनट तक उनका जो डिस्टेंस था वो था 2.5 किलोमीटर, और वो होम से मार्केट पहुंच गए थे। और जैसे ही मार्केट पहुंचे वो इंस्टेंटली वापस चलने लगे और उनकी स्पीड बढ़ गई, 7.5 किलोमीटर हो गई। तो यानी कि अगले 20 मिनट, 30 से 20 होता है 50 मिनट, तो अगले 20 मिनट ये चले हैं 7.5 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से।
यानी कि 7.5 किलोमीटर प्रति घंटे। तो 20 मिनट में इतना कितना कितना डिस्टेंस कवर किया होगा? 20 मिनट इंटू थ्री होती है 60 मिनट्स, यानी कि 20 मिनट आपके एक घंटे का तीसरा भाग होता है, वन थर्ड होता है, है ना। 60 को डिवाइड बाय थ्री करोगे 20 आएगा ना, करेक्ट है ना। तो 20 minutes is one third of your time of one hour. तो वैसे ही अगर मैं 7.5 किलोमीटर्स एक घंटे में कवर करता हूं, तो अगर मैं उसको डिवाइड बाय थ्री कर दूंगा तो 20 मिनट कितनी डिस्टेंस मैंने पता करी है, समझ में आ जाएगा। तो अगर मैं तो 7.5 डिवाइड बाय थ्री करता हूं तो मेरी वैल्यू आती है 2.5। तो यानी कि again in this 20 minutes I have covered additional 2.5 kilometres. तो टोटल 0 टू 50 में यार 0 टू 30 में 2.5 किलोमीटर्स था और फिर 20 मिनट और तो 2.5 किलोमीटर्स कवर किया। तो 0 टू 50 मिनट्स में मैंने 5 किलोमीटर कवर किया है, 5 एक बार, 5 10 बार, 0 0 कट गया, 6 ऊपर आ गया, तो 6 मीटर पर सेकंड मेरी वैल्यू आ चुकी है। दोबारा बता दूं, दोबारा बता दूं जल्दी से, ठीक है। तो 0 टू 50 मिनट्स निकालना है हमें, total distance upon total time. Total time कितनी है भाई? 50 बाई 60, 50 मिनट्स है ना, 50 मिनट्स आर में कन्वर्ट कर दो तो 50 बाई 60, या तो आप बाहर करके यहाँ पे लिख दो 5 बाई 6 आएगा, सेम चीज है, ठीक है। अब, अब यहाँ पर डिस्टेंस निकालनी है, total distance 0 to 50 minutes में टोटल डिस्टेंस कितनी है। 0 टू 30 मिनट्स आपने ऑलरेडी निकाल दिया था 2.5 किलोमीटर, ठीक है। अब 30 टू 50 मिनट्स बचते हैं 20 मिनट, ये 20 मिनट, ये इस 20 मिनट में वो मार्केट से घर वापस आ रहा है और इस दौरान इनकी velocity 7.5 किलोमीटर है, सेम velocity नहीं है, velocity बदल चुकी है, 7.5 हो गई। तो आप 7.5 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से वो चल रहे हैं या दौड़ रहे हैं, 7.5 किलोमीटर प्रति घंटे। तो 20 मिनट में कितना डिस्टेंस कवर करेंगे वो, कितना? एक घंटे में अगर 7.5 किलोमीटर है तो 20 मिनट एक घंटे का तीसरा भाग होता है, वन थर्ड होता है, तो उनका डिस्टेंस कवर्ड भी वन थर्ड हो जाएगा, क्योंकि स्पीड कांस्टेंट है तो distance covered is proportional to time, है ना। If speed is constant distance proportional to time, ninth grade physics. तो वन थर्ड हो जाएगा आपका डिस्टेंस भी। तो 7.5 डिवाइड बाय 3 यानी कि वन थर्ड हो जाता है 2.5 किलोमीटर। तो 0 to 30, 0 to 30 minutes is 2.5 kilometres, 30 to 20 minutes again 2.5 kilometres, so total distance becomes 2.5 plus 2.5, 5 kilometres. Rest is mathematics. अब इसी कॉन्सेप्ट के साथ आप मुझे होमवर्क में जवाब बताना कि तीसरे वाले पार्ट का जवाब क्या होगा, जहां पर पूछा जा रहा है 0 टू 40 मिनट्स के बीच में। कॉन्सेप्ट सेम है, सब कुछ सेम है, बस टोटल टाइम बदल जाएगा, 40 बाई 60 हो जाएगी। और यहां पर जो एक एक तीसरा भाग था वहां पर आपको सोचना पड़ेगा कि 40 मिनट्स Is how much? One third of a thing, one second और वन सिक्स्थ, वो आपको सोचना है। कमेंट्स में जवाब बताना कि जीरो टू फोर्टी मिनट्स में आपकी कितनी होगी average speed guys. I am looking forward to that. और जो भी सही जवाब देंगे हमारे कमेंट सेक्शन में, उनमें से टॉप फाइव बच्चों का डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन मैं नेक्स्ट सेशन में दिखाऊंगा, जो बच्चों ने किया हुआ है, आपका चेहरा आपके नाम के साथ दिखाऊंगा। तो अगर आप इस चैनल पे आ रहे हो तो मैं कहूंगा कि आप अपना नाम और चेहरा सही रखना, क्योंकि जूम इन करके आपको मैं फेमस करूंगा हमारे NEET के इस पूरी जर्नी में। ठीक है बेटा, तो नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं। Until this, Abhishek signing off for today. Enjoy your life, stay home, stay safe and stay strong. और हमारा जो नेक्स्ट सेशन है वो इन डेप्थ हम सीखेंगे इंस्टेंटेनियस स्पीड और velocity के बारे में, जो मेरे ख्याल से आपके लिए फिलहाल एक डाउट जरूर होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, और वो भी ज्यादा दिन के लिए नहीं, कल ही मिलेंगे। मुझे पता है कि इस चैनल पे मैंने पूरी कोशिश की है रेगुलर बनने की, बट आपको पता है कि मैं नाइन्थ संभालता हूँ, टेंथ चैनल संभालता हूँ, फिर NEETx संभालता हूँ, और आप मेरे साथ नाइन्थ एंड में रहो भी हो, तो वहाँ पर भी मेरी ज़रूरत है वहाँ पर। बट अब मैं कोशिश पूरी करूँगा कि हर दिन इलेवेंथ ग्रेड का एक सेशन ज़रूर आए, यानी कि हफ्ते में छः सेशंस आपके मिले। सातवें दिन संडे मैं भी रेस्ट लूँगा, आप भी रेस्ट लेना। हफ्ते के छः सेशंस लाने की कोशिश मैं कर रहा हूँ, तो इस हफ्ते से हर दिन आपको class 11 के सेशंस मिलने की पूरी उम्मीद है। ठीक है बेटा, तो कल आ जाएगा आपका इंस्टेंटेनियस स्पीड और velocity का। बने रहना सेशन में, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में गाइस, पीस।